हेलो प्यारे बच्चों, वेलकम टू टुडेज क्लास। आज की क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का चैप्टर नंबर थ्री। इस क्लास से पहले हमने दो चैप्टर कवर करे हैं। एक चैप्टर हमने क्या बात करी थी कि जब हमारा भारत देश, जब हमारा प्यारा भारत देश आजाद हुआ तो इंडियन इकोनॉमी की सिचुएशन क्या थी। जब ब्रिटिशर्स ने 200 साल 200 साल इंडिया पे राज करने के बाद क्या हमें गिफ्ट में दिया? उन्होंने हमें पॉवर्टी दी, उन्होंने हमें अनएम्प्लॉयमेंट दी, उन्होंने हमें एक बिगड़ा हुआ खराब एग्रीकल्चर दिया। इंडस्ट्री तो हमारी बिल्कुल भी डेवलप थी नहीं, कुछ चुनिंदा जगहों पे इंडस्ट्री थी। फर्स्ट चैप्टर हमने ये बात किया था कि हमें अंग्रेजों से क्या-क्या मिला, मतलब उन्होंने हमारे देश को कैसे खराब किया, क्या-क्या वो लूट के लेके गए। नेक्स्ट चैप्टर हमने बात करी कि अंग्रेजों के जाने के बाद जब इंडिया आजाद हो गया, जब ब्रिटिशर्स ने इंडिया को एट लास्ट छोड़ दिया और इंडिया ने इंडिपेंडेंस अटेन कर ली, तो अगर जब इंडिया ने इंडिपेंडेंस अटेन करी तो इंडिया के पास स्टार्टिंग में बहुत सारे क्वेश्चन थे कि कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम अप्लाई किया जाए, कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम अटेन किया जाए, कैसे इंडिया के अंदर सेल्फ रिलायंस लेके आया जाए, यानी कि जो हम हमारी रिक्वायरमेंट है उसे हम खुद फुलफिल कर सके, हमें इंपोर्ट पे कम से कम डिपेंडेंट रहें। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये था कि भाई इकोनॉमीज भी कई तरीके की होती हैं, जैसे कि socialist economic system, capitalist economic system या फिर मिक्स्ड इकोनॉमी। कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम अपने देश के लिए सेलेक्ट किया जाए। तो इंडिया ने काफी मशक्कत के बाद एक सिस्टम सेलेक्ट किया, that was mixed economy. India ने स्टार्टिंग ही मिक्स्ड इकोनॉमी से करी थी आफ्टर द इंडिपेंडेंस, और अभी भी इंडिया एक मिक्स्ड इकोनॉमी है। लेकिन अगर मैं चेंजेस की बात करूं तो चेंजेस तब से लेकर अब तक बहुत ज्यादा आ चुके हैं। हमने सेकंड चैप्टर के अंदर बात करी थी कि भाई 1950 से लेकर 1990 तक इंडिया को डेवलप करने के लिए, इंडिया को डेवलप करने के लिए कौन-कौन सी पॉलिसीज इंडिया में अप्लाई करी गई, क्या-क्या चेंजेस लाए गए। We have discussed about green revolution, बहुत बड़ा एक स्टेप था ग्रीन रेवोल्यूशन का। हमने उसके साथ-साथ प्लानिंग कमीशन की बात भी करी थी कि इंडिया के अंदर भाई प्लान्स कब स्टार्ट हुए, किस प्लान के अंदर ऑब्जेक्टिव क्या था। तो ये सब बातें हम ऑलरेडी इंडियन इकोनॉमी के बारे में कर चुके हैं। लेकिन 40 साल आजादी के 40 साल 1990 तक, हम 1950 टू 1990 गिन रहे हैं, ठीक है, 1950 से लेकर 1990 तक 40 साल you know एकदम एकजुट के और बहुत मेहनत करने के बाद भी जो इंडिया अचीव करना चाहता था अपनी इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, वो अचीव नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया, उसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। हमें दो बार युद्ध का सामना करना पड़ा था।
पाकिस्तान तीन बार, पाकिस्तान से, चाइना से, आज़ादी के बाद हमने तीन बार युद्ध का हमें सामना करना पड़ा है। तो उस चीज़ में जो हमारी इकोनॉमी थी वो एक प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं हो पाई। हो सकता है कि जो हमारे उस टाइम पे लीडर थे उन्होंने उतने अच्छे इफेक्टिव डिसीजन नहीं लिए कि इकोनॉमी डेवलप कर पाती। लेकिन एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि इंडिया की इकोनॉमी इतनी क्लोज थी कि इंडिया ने अपनी इकोनॉमी को ग्लोबल इकोनॉमी से इतना अलग करके रखा हुआ था कि डेवलपमेंट करना बहुत डिफिकल्ट था। तो 40 साल मेहनत करने के बाद इंडिया को 1980s में यह समझ आना स्टार्ट हुआ कि यार हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन ठीक नहीं है, हमारे देश में पॉवर्टी बहुत ज्यादा है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, हमारा जो गवर्नमेंट का जो एक्सपेंडिचर है वो इनकम से बहुत ज्यादा बढ़ चुका था, इंपोर्ट काफी था, एक्सपोर्ट बहुत कम था। एक्सपोर्ट कम क्यों होगा? क्योंकि जो हमारी क्वालिटी ऑफ गुड्स थी, जो हमारी टेक्नोलॉजी थी, वो उतनी अच्छी नहीं थी। जब टेक्नोलॉजी अच्छी नहीं है तो गुड्स उतने अच्छे बनेंगे नहीं और उनकी डिमांड नहीं होगी तो भाई एक्सपोर्ट करेंगे कैसे। रुपी की जो वैल्यू थी डॉलर के कंपैरिजन में काफी वीक थी। साथ ही साथ हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज इतना नहीं था कि हम अपनी इकोनॉमी को डेवलप कर पाए। लेकिन एक बात तो हमें समझनी पड़ेगी कि फॉरेन एक्सचेंज की जरूरत क्या है। इस चैप्टर में फॉरेन एक्सचेंज बार-बार सुनने को मिलेगा आपको। तो पहले ये समझ लो कि फॉरेन एक्सचेंज होता क्या है। We will discuss it in detail also आगे जाके चैप्टर में, लेकिन बेसिक समझ लो। देखो यार, जैसे डॉलर है, पाउंड है, है ना, यूरो है, ये सब क्या है? ये सब फॉरेन करेंसीज हैं। तो किसी कंट्री में जो इनका टोटल रिजर्व होता है उसको बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। आप सिर्फ डॉलर्स को माइंड में लेके चलो कि इंडिया के अंदर कितना डॉलर है, इंडिया के अंदर जितना डॉलर है उसको बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व। रिजर्व का फायदा क्या है? देखो अब पेट्रोल इंडिया के अंदर पेट्रोल, कोल, काफी ऐसी चीजें हैं जिसके लिए इंडिया डिपेंडेंट है इंपोर्ट पे, और अब से नहीं है, आजादी के बाद से है। अब तो डिपेंडेंस मुझे लगता है कि पहले से और बढ़ गई क्योंकि डिमांड बढ़ गई है, डेवलपमेंट इंडिया बहुत तेजी से हो रही है तो डिमांड बढ़ गई है। तो उस फॉरेन एक्सचेंज का यूज क्या है? कि अगर हमने बाहर से कोई इंपोर्ट करना है, जैसे पेट्रोलियम इंपोर्ट करना है या हमने कोल इंपोर्ट करना है, तो उसके लिए हमें डॉलर्स चाहिए क्योंकि वो डॉलर में पेमेंट होगी, पेमेंट रुपीज में नहीं होगी, पेमेंट डॉलर में होगी। तो डॉलर में पेमेंट करने के लिए हमारे पास डॉलर का रिजर्व होना जरूरी है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होना बहुत जरूरी है। तो ये कुछ बेसिक्स पॉइंट थे हमारे चैप्टर के। चैप्टर का नाम है LIBERALISATION, PRIVATISATION एंड GLOBALISATION। तो आइए चैप्टर को डिटेल में स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट द चैप्टर। तो first of all we have to understand कि हम चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, कि हम क्या-क्या टॉपिक्स कवर करेंगे।
सबसे पहले हम बात करेंगे इकोनॉमिक क्राइसिस ऑफ 1991। Then we will talk about कि इकोनॉमिक क्राइसिस का मतलब क्या है, कि इकोनॉमिक क्राइसिस होते क्या हैं। Then we will talk about economic reforms and reason for economic reforms, कि भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का मतलब क्या है और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स India में कब करे गए और उसकी नीड क्या थी। ये पता होना जरूरी है ना कि नीड क्या थी। Next, economic policy. Economic reforms के अंदर कुछ पॉलिसीज इंट्रोड्यूस की गई थी, कुछ प्रोग्राम्स नए इंट्रोड्यूस किए गए थे India के अंदर, उनके बारे में बात करेंगे। उसके अंदर मेजर हम बात करते हैं LIBERALISATION की, PRIVATISATION की एंड globalisation की। लास्ट हम बात करेंगे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। ये कुछ बेसिक्स पॉइंट है, इनके अंदर बहुत सारे पॉइंट हम बात करने वाले हैं आज। तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले पहले पॉइंट से कि इकोनॉमिक क्राइसिस ऑफ 1991। तो यार देखो, इकोनॉमिक क्राइसिस होता क्या है पहले ये समझो। इकोनॉमिक क्राइसिस का मतलब क्या है? इकोनॉमिक क्राइसिस का मतलब है कि आपकी देश की इकोनॉमिक सिस्टम में स्लो डाउन आ गया, एम्प्लॉयमेंट खत्म हो रही है, इन्फ्लेशन बढ़ती जा रही है। बेसिकली जो इकोनॉमिक हेल्थ है किसी कंट्री की, चाहे मैं जीडीपी से उसको मेजर कर लूं, चाहे मैं उसको पॉवर्टी से मेजर कर लूं, चाहे मैं उसको इन्फ्लेशन से मेजर कर लूं, यानी कि प्राइस एकदम इंक्रीज कर रहे हैं तो लोग उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे, at the end it is negative for an economy. जब ये सब चीजें हमें इकट्ठे देखने को मिलती है ना, तो हम बोलते हैं कि इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया India के अंदर, या इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया है किसी कंट्री के अंदर। तो पहले तो हमें समझना जरूरी है कि इकोनॉमिक क्राइसिस होता क्या है। तो आइए पढ़ते हैं पहले। That economic crisis is a situation in which the economy experience a sudden downturn and economic slowdown. Sudden downturn and economic slowdown. कि भाई एकदम से इकोनॉमी के अंदर डाउनटर्न आ गया, जीडीपी गिर गई है, एम्प्लॉयमेंट गिर गई है, पॉवर्टी बढ़ गई है, ये सब क्या है? ये सब डाउनटर्न है। देखो आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये एक ये मानो कि इकोनॉमी के कुछ हमारे मापदंड है। देखो इकोनॉमी गिरती जा रही है, इसे बोलते हैं इकोनॉमिक क्राइसिस। इकोनॉमिक क्राइसिस आपको 1991 के तो India के पढ़ने को मिलता है, लेकिन बाकी कंट्रीज के भी कई जगह आपको पढ़ने को मिलते हैं, ठीक है। तो in 1991 India met with the economic crisis and the origin of financial crisis can be traced from the inefficient management to the Indian economy in the 1980s. जैसे हमने पहले बात करी है कि भाई 1980s से ही इकोनॉमिक क्राइसिस का एक आइडिया लगना स्टार्ट हो गया था कि भाई इकोनॉमिक क्राइसिस India में आने वाले हैं। देखो सोचो कि मेरी एक फैक्ट्री है या मेरा एक बिजनेस है, अब अगर मुझे पता लगे कि यार लास्ट 5 सालों में मेरा एक्सपेंडिचर, मेरा खर्चा इनकम से, मेरी कमाई से ज्यादा है, that my expenditure, that is my expenditure is greater than my income, that my expenditure is greater than my income. तो इसका पॉइंट क्या है? इसका पॉइंट बहुत बेसिक यही है कि यार आपका बिजनेस ठप होने वाला है, आपका बिजनेस डूबने वाला है, है ना। सेम सिचुएशन इंडियन इकोनॉमी की भी थी कि भाई आपका जो, आपकी जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस है, आपकी जो पब्लिक कंपनीज है, जो गवर्नमेंट ओन्ड सेक्टर्स हैं, गवर्नमेंट ओन्ड कंपनीज हैं, they are not performing really well. उनके अंदर कोई आपको मुनाफा या प्रॉफिट देखने को नहीं मिल रहा। एम्प्लॉयमेंट आप उनसे प्रोवाइड तो लोगों को कर रहे हो, लेकिन उससे ओवरऑल इकोनॉमी को फायदा कोई नहीं हो रहा, पूरी कंट्री को फायदा कोई नहीं हो रहा। तो ये क्या, ये एक आइडियाज हैं और अंदेशा है कि भाई इकोनॉमिक क्राइसिस देश में आने वाला है। तो नाइनटीन एटीज में ये आइडियाज लगना स्टार्ट हो गया था। और मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि इंडिया ने कोई स्टेप नहीं उठाए थे, इंडियन गवर्नमेंट ने स्टेप तो उठाए थे, टेक्नोलॉजी को बूस्ट करने का ट्राई किया, कुछ, कुछ प्राइवेट सेक्टर को पब्लिक सेक्टर से प्राइवेट सेक्टर में जाने का ट्राई किया कि प्राइवेट सेक्टर को भी प्रमोट करो कि ये भी अपनी फैक्ट्रीज खोलें, ऑफिस खोले, प्राइवेट सेक्टर को बेसिकली प्रमोट किया जाए। लेकिन, लेकिन <clears throat> सारी मेहनत के बावजूद भी जो एक एक्सपेक्टेशन थी वो फुलफिल नहीं हो पा रही थी और धीरे-धीरे इकोनॉमी गिरती जा रही है। और इंडिया की गवर्नमेंट को आइडिया लग गया है कि अगर हमने कोई बड़े फैसले नहीं लिए, अगर हमने कोई बड़ा फैसला नहीं लिया तो हमारे देश की इकोनॉमी डूब जाएगी और हमारा देश खत्म हो जाएगा। जैसे अभी रिसेंटली हमने श्रीलंका क्राइसिस देखा, हमने रिसेंटली अभी श्रीलंका का इकोनॉमिक क्राइसिस देखा। तो अगर श्रीलंका की गवर्नमेंट टाइम से कुछ अच्छे और बड़े इकोनॉमिक फैसले ले लेते, अगर श्रीलंका की गवर्नमेंट कुछ बड़े इकोनॉमिक फैसले टाइम से ले लेती उनकी गवर्नमेंट, तो शायद श्रीलंका के हालात अभी ये नहीं होते। एंड आई रियली प्रे कि जो भी कंडीशन वहाँ पर है वो ठीक हो जाए, और I am sure कि विद टाइम ठीक हो भी जाएगी। ऐसे ही 1990 में, 1990, 1991 में जब इंडिया को यह पता लगा कि यार हमारे देश में इकोनॉमिक क्राइसिस आ चुके हैं, तो अब हमें क्या जरूरत है? हमें जरूरत है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की, हमें जरूरत है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की। तो सबसे पहले यह समझना होगा कि भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का मतलब क्या है। हमारा क्वेश्चन क्या आएगा सबसे पहले, what is economic रिफॉर्म। कि सर इकोनॉमिक क्राइसिस समझ लिया, इंडिया की हालत बहुत खराब थी समझ लिया, आपने सब बता दिया। आपने बोला कि क्राइसिस से, आपने बोला क्राइसिस से उभरने के लिए बड़े फैसले लेने पड़ेंगे, कुछ पॉलिसीज बनानी पड़ेंगी, सब सही है, सब आसान बातें हैं, सब पता है हमें, लेकिन इकोनॉमिक क्राइसिस का मतलब क्या है आपने समझा दिया हमें। लेकिन सर इकोनॉमिक रिफॉर्म होते क्या है? हमें पता है, बच्चों को पता है कि भाई 1991 में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस की गए, करे गए थे, लेकिन इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का मतलब क्या है पहले ये समझना जरूरी है। पहले समझेंगे बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज में। जब किसी कंट्री के इकोनॉमिक सिस्टम की सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो चुकी होती है, जब किसी कंट्री की इकोनॉमिक सिस्टम बहुत ज्यादा खराब हो चुकी होती है, तो उस इकोनॉमिक सिस्टम को इंप्रूव करने के लिए, उस इकोनॉमिक सिस्टम को इंप्रूव करने के लिए गवर्नमेंट, हमारी अथॉरिटीज कुछ ऐसे फैसले लेती है जिस फैसलों से या जिन डिसीजन से इकोनॉमिक सिस्टम को इंप्रूव किया जा सके, इकोनॉमिक सिस्टम को एफिशिएंट किया जा सके। उस पूरे डिसीजन मेकिंग को, पूरे डिसीजंस को, प्रोग्राम्स को, पॉलिसीज को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। कि भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लिए गए हैं। क्यों लिए गए हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स? तो economic reforms are changes, are changes in economy Economic reforms are changes to improve the economic condition of a country. किसी कंट्री की, किसी कंट्री की इकोनॉमिक कंडीशन को इंप्रूव करने के लिए जो चेंजेस करे जाते हैं, और वो चेंजेस क्या होते हैं, और वो चेंजेस, और वो चेंजेस क्या होते हैं, जैसे कि कुछ इकोनॉमिक पॉलिसीज, कुछ इकोनॉमिक पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स।
तो economic reforms are the changes, economic reforms are the changes to improve the economic condition of a country. और वो चेंजेस क्या होते हैं? जैसे कि कोई नई इकोनॉमिक पॉलिसी लेके आना, कोई नया इकोनॉमिक प्रोग्राम लेके आना, कोई नए रूल बनाना जिससे कि इकोनॉमी को इंप्रूव किया जा सके। ये मतलब है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का। इंडिया के अंदर कब स्टार्ट हुआ? अगर मैं इंडिया की बात करूं, अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया में कब आए इकोनॉमिक रिफॉर्म्स? 1991 में। उस टाइम पे देश का प्राइम मिनिस्टर कौन था? और फाइनेंस मिनिस्टर कौन था? फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है भाई। तो हमने क्या समझा कि भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का मतलब क्या है। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स कुछ ऐसे चेंजेस हैं जिन्हें क्यों लिया जाता है, वो चेंज क्यों करा जाता है, इकोनॉमिक सिचुएशन को, इकोनॉमिक कंडीशन को इंप्रूव करने के लिए, किसी कंट्री की इकोनॉमिक कंडीशन को इंप्रूव करने के लिए ऐसे चेंजेस लिए जाते हैं जिनको हम बोलते हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। चेंजेस वो कौन-कौन से होते हैं? जैसे कि इकोनॉमिक पॉलिसी या इकोनॉमिक प्रोग्राम्स। इंडिया के अंदर कब लिए गए? 1991 में। दो लोग, जब भी आप इंडिया के 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ोगे आपको दो लोगों के नाम बार-बार देखने को, सुनने को मिलेंगे। पहला नाम PV Narasimha Rao. PV Narasimha Rao was the president at that time and with the help of finance minister who was Manmohan Singh. Manmohan Singh was the finance minister of that time. इन दोनों ने मिलके एक ऐसा डिसीजन लिया, इन दोनों ने मिलके एक ऐसा डिसीजन लिया जिस डिसीजन ने इंडियन इकोनॉमी को बिल्कुल पलट के रख दिया। इन दोनों ने मिलके एक ऐसा डिसीजन लिया जिस डिसीजन ने इंडियन इकोनॉमी को पूरा बदल दिया, पूरा पलट के रख दिया। 1990 से पहले इकोनॉमी बिल्कुल अलग थी, 1991 के बाद पूरा इकोनॉमिक सिस्टम एकदम चेंज हो गया। किसकी वजह से? इन दोनों के दिमाग से। और मैं ये बोलूंगा कि देखो, लीडर्स का पॉलिसीज बनाने में दिमाग चलता है, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है, लेकिन कंडीशन, कंडीशन बहुत जरूरी है, सिचुएशन बहुत जरूरी है। और मैं आपको हर बार एक बात समझाता हूं, मुझे बच्चे कई बार बोलते हैं कि सर मेरी सिचुएशन बड़ी खराब है, मैं पढ़ नहीं पाता हूं, सर मेरी कंडीशन बड़ी खराब है, मैं पढ़ नहीं पाता हूं। मैं उनको हमेशा एक ही चीज बोलता हूं, सिचुएशन ऑलवेज, अगर आपकी कोई बैड सिचुएशन है, अगर आप किसी प्रॉब्लम में हो, अगर आपको लगता है कि सब लुट पुट गया है, अब कुछ नहीं बचा, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम को एक नेगेटिव कंडीशन समझने से बेटर है उसको एक अपॉर्चुनिटी समझो। अगर हमारी गवर्नमेंट चाहती या हमारी गवर्नमेंट उस टाइम पे अपने सारी चीजें एकदम छोड़ देती कि हमसे नहीं होगा, वो सोचते इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, देश डूब रहा है, डूब जाने दो, लेकिन वहां पे उस टाइम पे हमारे लीडर्स ने, हमारे लीडर्स ने, हमारी गवर्नमेंट ने और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर ने उस कंडीशन को एक अपॉर्चुनिटी की तरह समझा कि यार इस प्रॉब्लम को अपॉर्चुनिटी की तरह लेते हैं और अपॉर्चुनिटी समझ के ऐसे कुछ चेंजेस लेके आते हैं जिससे कि हम इंडियन इकोनॉमी को इंप्रूव कर सकें, इंडियन इकोनॉमी को इंप्रूव कर सके। और उन्होंने ऐसा किया भी। और अगर मैं आज आपको बात करूं, जिस हम इकोनॉमी की बात करते हैं, बैंकिंग सिस्टम की बात करते हैं, इंडिया का banking system is one of the best banking system in the world. India का banking system is one of the best banking systems in the world. UPI, जैसे हम बात करते हैं यूपीआई की, जैसे आप सबको पता है यूपीआई क्या होता है, तो यूपीआई इंडिया के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया। यूपीआई इंडिया की तो देना पूरी दुनिया को, लेकिन किसी और कंट्री में यूपीआई इतना अच्छा नहीं है जितना इंडिया के अंदर। इंडिया के अंदर यूपीआई एकदम स्मूथ चलता है। तो ये क्या है? ये सब टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, ये सब फाइनेंशियल एडवांसमेंट है। इनकी नींव कहां रखी गई? इस रिफॉर्म्स में। 1991 में इन सब चीजों की जो हम आज देख रहे हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आज हम देख रहे हैं कि हमारे देश का कितना सामान इंपोर्ट होता है, कितना सामान एक्सपोर्ट होता है, कितना सामान हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, इंडिया की जो एक फॉरेन रिलेशंस है कितने अच्छे हैं, उन सब की नींव यहां रखी गई थी। तो हमारे लीडर्स ने इस प्रॉब्लम को, इकोनॉमिक क्राइसिस को, हमारे इकोनॉमिक क्राइसिस 1991 को एक प्रॉब्लम से ज्यादा अपॉर्चुनिटी की तरह लिया और उस अपॉर्चुनिटी को करेक्ट करने का ट्राई किया। तो आपकी लाइफ में कभी ऐसा कोई सिचुएशन आज आपको लगे, ऐसी कोई सिचुएशन आए जहां आपको लगे कि यार अब कुछ नहीं हो सकता, तो उस पॉइंट को अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी की तरह लेना और लाइफ में कुछ बढ़िया करने का ट्राई करना, ठीक है। चलो नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे कि भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स पढ़ लिए, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स ऑफ 1991। अब सर ये बताओ कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लेने की जरूरत क्या पड़ी थी, एक्चुअली, एक्चुअली प्रॉब्लम क्या थी, रीजंस फॉर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। तो पहला रीजन हमारा क्या होगा, हमारे रीजन देखो क्या क्या हो सकते हैं। पहला हमारा रीजन होगा कि भाई poor performance of public sector, poor performance of public sector enterprise, इसे कुछ लोग पीएसयू बोलते हैं, public sector undertaking. Poor performance of public sector enterprise या फिर अंडरटेकिंग्स। नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा हमारा, deficit in balance of payment, जिसे हम प्यार से बीओपी बोलते हैं। पहला क्या हुआ? Poor performance of public sector enterprises. Second deficit यानी कि घाटा इन बैलेंस ऑफ पेमेंट। क्या होता है आगे पढ़ेंगे, ठीक है। Next point, fall in foreign exchange reserve. मैंने आपको समझाया अभी कि भाई फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का अपना एक महत्व है, अपनी एक इंपॉर्टेंस है, और देश में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होना बहुत जरूरी है, ठीक है। हमने बात पहले करी है अभी कि भाई फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व क्या होता है और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स इंडिया में क्यों होने चाहिए या फिर किसी भी कंट्री में क्यों होने जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, ह्यूज पहला पॉइंट क्या है हमारा कि भाई रीजंस फॉर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। पहला रीजन हमारा पॉइंट क्या है? Poor performance of public sector enterprise, यानी कि public sector enterprises PSUs performance बहुत खराब थी। Deficit in balance of payment, fall in foreign exchange reserves, huge burden of debt, inefficient management and उसके साथ साथ सोने पे सुहागा, cherry on the tops, inflation. पता ना चेरी ऑन द टॉप्स क्या होता है? सोने पे सुहागा किसे बोलते हैं? जैसे कोई प्रॉब्लम हो जाए, जैसे कोई प्रॉब्लम हो गई तो उसके बाद अगर एक प्रॉब्लम और ऐड हो जाती है उसको और भारी करने के लिए उसे बोलते हैं सोने पे सुहागा हो गया, या बोलते हैं चेरी ऑन द टॉप्स। इसको पॉजिटिव नेगेटिव दोनों सेंस में यूज किया जाता है, ये एक मुहावरा है, ठीक है। तो ये सब प्रॉब्लम्स थी कि reasons for economic reforms in 1991। इसका मतलब क्या है कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से हमें इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लेने पड़े, क्या-क्या प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से हमें इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लेने पड़े। बात समझ आई है? इन सबको हम इंडिविजुअली अभी अलग-अलग भी डिस्कस करेंगे, इन सबको हम इंडिविजुअली अभी अलग-अलग भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो first point is poor performance of public sector. अब 1950 to 1990, यानी कि 40 इयर्स। इन 40 सालों में बहुत मेहनत करने के बाद भी, इन 40 सालों में बहुत मेहनत करने के बाद भी, except few public sector companies या पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज या public sector undertakings, except few public sector enterprises, most of the public sector companies were making losses. इन 40 सालों में except few, most of the public sector enterprises, समझ जाओगे ना इससे, most of the public sector enterprises were making, were making huge losses. अब देखो, जब हमने ये डिसाइड किया कि चलो यार अब ना इंडिया में हम मिक्स्ड इकोनॉमी लेके आएंगे, और मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब क्या होता है? Public sector plus private sector. ये हम पहले पढ़ चुके हैं, ये मत बोलना कि सर ये क्या बोल दिया। मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब क्या है? It is an engagement और a mixture of public sector and private sector. लेकिन, लेकिन 40 सालों में ये देखा गया कि यार मोस्टली जो मार्केट को डोमिनेट कर रहा है, जो मोस्टली मार्केट डोमिनेशन है वो किसका है? पब्लिक सेक्टर का है। जितनी भी कंपनीज हैं बड़ी-बड़ी, जितनी बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज, ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो स्टील की हो, चाहे वो गैस की हो, चाहे वो किसी भी चीज की हो, रेलवे, एटॉमिक, डिफेंस, ये सब बड़ी-बड़ी चीजें हैं। इन चीजों में क्या किया गया, सारे सारे सेक्टर पे, हर सेक्टर पे पब्लिक सेक्टर का कब्जा था। कब्जा नहीं बोलूंगा यार, कब्जा तो देखो ऐसे कहने वाली बात है कि सारे सेक्टर पब्लिक, पब्लिक के अंदर थे, यानी कि गवर्नमेंट के अंदर थे, सारी गवर्नमेंट ओन्ड कंपनीज थी। अब गवर्नमेंट ओन्ड कंपनीज के अंदर कई रीजन है, चाहे वो रीजन करप्शन का हो, चाहे वो रीजन पुअर मैनेजमेंट का हो, चाहे वो रीजन लैक ऑफ स्किल्स का हो, लैक ऑफ कंपटीशन का हो, उन सब की वजह से सारी की सारी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस घाटे में थी। सारी की सारी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस घाटे में थी, एक्सेप्ट फ्यू, कुछ कुछ को छोड़ के, कुछ दो चार होंगी यार जो नहीं होंगी, लेकिन मोस्टली इन 40 सालों में देखा गया कि यार कोई पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस पैसा नहीं कमा रही, इनकम नहीं कमा रही। अब मेरा बिजनेस है, अब मेरा बिजनेस अगर अब मुझे इनकम जनरेट करके नहीं देगा, मैं रोज जाके 8 घंटे काम करूं, 50 लोग और काम करें मेरे अंडर, उनको सैलरी दूं, रेंट भरूं जगह का, मशीन की ईएमआई पे भरू, भी पे करूं, कोई गाड़ी लिया, ट्रक लिया है, कोई टेम्पो लिया, उसकी ईएमआई पे करूं, और पूरी मशक्कत करने के बाद साल में जब हिसाब लगाया जाए तो एंड में पता लगे पैसे कितने बचे, जीरो, या फिर घाटे का सौदा है या घाटा हो रहा है। तो आप क्या करोगे? आप एट द एंड उस बिजनेस को बंद करोगे या फिर कुछ नए चेंजेस लेके आओगे।
तो it is one of the major reasons कि भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्यों इंट्रोड्यूस इंडिया में करेगा। सेकंड पॉइंट है deficit in balance of payment, यानी कि बी ओ पी। अच्छा दोस्त, बीओपी होता क्या है? देखो इस बीओपी के अंदर ना हम, हम किसी भी देश के एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट को मेजर करते हैं। हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को मेजर करते हैं और ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज है ना कि आप बैलेंस ऑफ पेमेंट का चैप्टर मैक्रो इकोनॉमिक्स में एक अलग पढ़ते भी हो। आप बैलेंस ऑफ पेमेंट का चैप्टर ना आपको अलग पढ़ने को मिलता है, ठीक है, बड़ा बड़ी चीज है ये, काफी इंपॉर्टेंट चीज भी है ये। तो एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट, हम बैलेंस ऑफ पेमेंट में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को देखते हैं, ठीक है। तो अगर किसी कंट्री का, अगर किसी कंट्री का, सी आई एम श्योर कि आपको एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का मतलब पता है, है ना, गुड। कंट्री का, अगर किसी कंट्री का export is greater than import तो हम बोलते हैं सरप्लस। अगर किसी कंट्री का एक्सपोर्ट ज्यादा है, किसी कंट्री का एक्सपोर्ट ज्यादा है इंपोर्ट से, तो हम बोलेंगे सरप्लस। सेकंड पॉइंट, अगर किसी कंट्री का एक्सपोर्ट कम है इंपोर्ट से तो हम बोलेंगे डेफिसिट, यानी कि घाटा या कमी, कुछ भी बोल लो। तो इंडिया के अंदर कंडीशन ये थी कि इंडिया का export as compare to import बहुत कम था, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से बहुत ज्यादा था, इसलिए बैलेंस ऑफ पेमेंट का डेफिसिट देखने को मिला कि भाई एक्सपोर्ट तो बहुत कम है लेकिन इंपोर्ट बहुत ज्यादा है, एक्सपोर्ट तो बहुत कम है लेकिन इंपोर्ट बहुत ज्यादा है। We are dependent, we were highly dependent on few imported goods, जैसे कि पेट्रोल, गैसोलीन या कुछ और ऐसे प्रोडक्ट जिनसे इकोनॉमी को चलना बहुत जरूरी है, ठीक है। अभी भी हम अगर बात करूं तो पेट्रोल का ले लो, कोल को ले लो और प्रीशियस स्टोन्स को ले लो, इन सब चीजों पे हम बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हैं बाहर के, हम बाहर से इंपोर्ट बहुत ज्यादा करते हैं। अब अगर आप एक बेसिक पॉइंट सोचो, हम अपने घर में जो चीजें यूज करते, चाहे हमारा वो टीवी हो, फोन हो, सारा क्या है, कोई आपने आज तक प्रॉपर इंडियन ब्रांड का टीवी यूज किया है? चाहे वो सैमसंग हो, चाहे वो एलजी हो, चाहे वो आपका सोनी हो, या आपके पास फोन एप्पल का हो, वन प्लस का हो, ओप्पो का हो, वीवो का हो, क्या ये फोन इंडियन मार्केट में बनते हैं? क्या ये फोन इंडियन कंपनीज के हैं? नहीं है। तो इसका मतलब क्या है कि हम अभी भी इंपोर्ट पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हैं। हमारे घर के आसपास छोटी-छोटी चीजें हम बाहर कंट्री से आती हैं, इंडिया के अंदर नहीं बनती अभी, मतलब इंपोर्ट बहुत ज्यादा है। अभी इंपोर्ट से प्रॉब्लम क्यों नहीं, क्योंकि इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों चल रहा है, लेकिन उस टाइम पे इंपोर्ट बहुत ज्यादा था और एक्सपोर्ट बहुत कम था। और एक्सपोर्ट कम क्यों है, एक्सपोर्ट कम क्यों था? क्योंकि हमारी टेक्नोलॉजी बहुत कम थी, तो कॉम्पिटिटिवनेस अपने आप कम हो जाती है। हमारी टेक्नोलॉजी कम है तो जो प्रोडक्ट हम बना रहे हैं उसकी जो क्वालिटी है वो लो क्वालिटी का बनेगा। जब वो लो क्वालिटी का बनेगा तो क्या होगा, हम दूसरी कंट्रीज से कंपटीशन नहीं कर पाएंगे। मानो कि दो दुकानें हैं, आप दोनों दुकानें से एक पेन खरीदने गए, आपने एक का पेन चलाया दूसरे का पेन चलाया, तो आप वही पेन लोगे जो बेटर चल रहा होगा। अगर दोनों का प्राइस सेम है तो आप वही पेन लोगे जिसकी क्वालिटी अच्छी होगी, ग्रिप अच्छी होगी, जिसका पेन ढंग से चलेगा। हम वही पेन लेके आएंगे ना, वही रजिस्टर लेके आएंगे जिसके पेज अच्छे होंगे, वाइट होंगे, साफ होंगे। अगर रेट सेम है दोनों का तो, तो हम कंपैरिजन करेंगे ना क्वालिटी के अंदर। तो यही पॉइंट है कि भाई अगर हमारे गुड्स की क्वालिटी अच्छी नहीं थी तो फिर हमारा एक्सपोर्ट होगा भी क्यों। तो उस पॉइंट पे हमारे दो पॉइंट हमने समझ लिए कि पब्लिक सेक्टर पुअर परफॉर्म कर रहे थे, बैलेंस ऑफ पेमेंट में एक्सपोर्ट इंपोर्ट से बहुत कम था। ठीक है, चलो नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कौन सा है? Fall in foreign exchange reserve, जैसे कि डॉलर्स। हम सिर्फ डॉलर लेके चलेंगे अभी, डॉलर्स ऐसे बनता है डॉलर का साइन, हाँ सही लग रहा है मेरे को तो, चलो कोई बात नहीं। Fall in foreign exchange reserve, हम समझ चुके हैं कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का मतलब क्या होता है, कि किसी देश के अंदर बाहरी मुद्रा या फॉरेन करेंसी कितनी है उसको बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। जैसे अभी आपने सुना होगा कि एक न्यूज आई थी कि इंडिया के पास 600 बिलियन डॉलर्स की फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हो गई है। It was a really, it was really a big amount. But क्या सेम कंडीशन 1990, 1991 पे थी? जब 1991 के रिफॉर्म्स हुए क्या कंडीशन सेम थी? पहले समझ लो कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व चाहिए क्यों होते हैं, reason why we need, why we need. इतना बड़ा क्या करना लिख के यार, समझदार लोग आप समझ जाओगे कि नीड क्या है। पहले समझो कि नीड क्या है। जैसे कि पेट्रोल खरीदने के लिए, कोल खरीदने के लिए, या फिर रीपे ऑफ लोन, या फिर रीपेमेंट ऑफ लोन्स, है ना। अब देखो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व या डॉलर्स की नीड क्या है, क्या नीड है?
अब अगर हमने किसी बाहर कंट्री से पेट्रोल इंपोर्ट करना है, अब पेट्रोल किसी भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत जरूरी है, बिना पेट्रोल के किसी भी कंट्री की डेवलपमेंट नहीं हो सकती। बेस है, बेस है किसी भी कंट्री का। कोल, कोल भी बेस है, कोल से हमारी बहुत चीजें बनती है, कोल से हमारी इलेक्ट्रिसिटी बनती है, कोल से हमारी बनती है इलेक्ट्रिसिटी, है ना। और पहले तो कोल से ट्रेन भी चलती थी बहुत ज्यादा, अब तो धीरे चीजें धीरे धीरे चीजें इंप्रूव हो रही हैं, है ना। पहले कोल से ट्रेन चलती थी, और पेट्रोल का तो मुझे लगता है सब्स्टिट्यूट ना कोई आया है ना ही कोई आएगा। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे हम लोग शिफ्ट कर रहे हैं, लेकिन अभी भी अगर आप बड़े बड़ी प्रोडक्ट की चीज़ों की बात करें, मैं बात करूं आपसे आ, हमारे एविएशन सेक्टर की, हमारे एरोप्लेन एरोप्लेन्स की, या हम बात करें आपके जो हमारा पूरा एविएशन सेक्टर है, उसमें तो हाई क्वालिटी पेट्रोलियम यूज़ किया जाता है, तो वो इंडिया में तो होता नहीं है, वो बाहर से हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, है ना। तो ये तो रिक्वायरमेंट बेसिक है ही, साथ ही साथ जो आपने बाहर से लोन लिया है, अब मानो मैं मैं एक मानो मैं एग्जांपल करूँ, एक गवर्नमेंट है, वो यूएसए से जाके दो सौ रुपये का लोन लेके आती है, दो सौ डॉलर्स का लोन लेके आती है, अब आके उन्होंने दो सौ डॉलर्स खर्च कर दिए, आके उन्होंने दो सौ डॉलर्स खर्च कर दिए, है ना। तो अब यूएसए ने बोला हमारा पैसा वापस करो, उन्होंने बोला लो भाई रुपीज में ले लो, तो कहेंगे हमें रुपीज में नहीं चाहिए, डॉलर्स में दिया था, डॉलर्स में चाहिए। तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको फॉरेन एक्सचेंज की नीड होगी, फॉरेन एक्सचेंज की नीड होगी, है ना। तो ये रिक्वायरमेंट है फॉरेन एक्सचेंज की। तो फॉरेन एक्सचेंज 1991 में इतना कम हो गया था कि 14 डेज, जो 1991 में our foreign exchange was about to 6 billion dollars, 6 billion dollars. सुनने में अमाउंट बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन एक पूरी इकोनॉमी के लिए अमाउंट कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक ऐसे चुटकी है, ठीक है। तो ये 6 बिलियन डॉलर्स इतना कम था कि we were not able to sustain for 14 days, यानी कि हम दो हफ्ते भी सस्टेन नहीं कर सकते थे। ये इतना कम एक्सचेंज है कि हम 14 डेज भी, हम 14 डेज भी सस्टेन नहीं कर सकते थे। कि अगर हमने कोई ऐसे फैसले नहीं लिए जिससे फॉरेन एक्सचेंज इंप्रूव करेगी, हमारी इकोनॉमी डूब जाती। तो वो तो बहुत ही मेजर पॉइंट आ गया था। ये फिर एक रीजन हो गया बहुत बड़ा कि भाई क्यों लिया हमने, ये एक रीजन है ना, इकोनॉमिक क्राइसिस का रीजन है एक ये। अगर मैं बात कर रहा हूं कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्यों लिए गए हैं, वो सारे पॉइंट इकोनॉमिक क्राइसिस के कैरेक्टर्स या फीचर्स हैं। सिंपल बात है ना। Next point, huge burden of debt. अब देखो डेट होती क्यों है, डेट का मतलब क्या है?
डेट का मतलब है उधारी। उधारी कैसे होती है भाई? अब मानो मेरी इनकम है हजार रुपए, दिस इज माई इनकम, मेरा एक्सपेंडिचर है twelve hundred rupees, this is my expenditure. Thousand is my income, twelve hundred is my expenditure. कितना फर्क है दोनों में? टू हंड्रेड रुपीज का। अब मेरी इनकम हजार रुपए है, मेरा खर्चा बारह सौ रुपए है। अब ये दो सौ रुपए का फर्क है, मैं कहां से लाऊंगा? ये जो टू हंड्रेड रुपीज है ये कहां से आएंगे? ये मुझे किसी से पैसे उधार लेने पड़ेंगे, ये पैसे मुझे किसी से उधार लेने पड़ेंगे। तो नाइनटीन नाइंटी वन में, तो नाइनटीन नाइंटी वन में या फिर नाइनटीन एटी से ही बोले, या फिर आप बोल, वो ऐसा बोल सकते हैं कि नाइनटीन फिफ्टी से नाइनटीन नाइंटी तक जो कंडीशन एनालाइज करी गई, जो कंडीशन एनालाइज हुई, उसमें क्या पता लगा कि इंडिया का एक्सपेंडिचर, इंडिया का expenditure was greater than its income, कि इंडिया का एक्सपेंडिचर इनकम से ज्यादा है। जब इंडिया का एक्सपेंडिचर इनकम से ज्यादा होगा तो डेफिनेटली हमें उधार लाम ले, हमें क्या करना पड़ेगा? हमें उधार लेना पड़ेगा। उधार हम कहां से लेगी? इंडियन गवर्नमेंट कहां से उधार लेगी? बैंकिंग सिस्टम से, हमारे बैंक से, हम बाहर के इंटरनेशनल कंट्रीज से, या बाहर के इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक। तो उधार भी आपको एक लिमिट तक मिलता है। उधार भी आपको तब मिलता है जब सामने वाले को ये पता हो कि ये मेरा उधार चुका देगा। अब आप मेरे पास कल आओ कि साहिल सर एक पांच सौ रुपये दो, कि साहिल सर एक पांच सौ रुपये दो, मैं कहूँ क्या करना है पांच सौ रुपये का भाई तेरे को? उसने कहा सर ये सब छोड़ो, आप पांच सौ रुपये दे दो, मैं आपको एक महीने के बाद लौटा दूंगा। तो मैं आपको पांच सौ रुपये देने से पहले क्या सोचूंगा? या तो मेरा आपसे बहुत ही प्यार हो और मुझे पता हो कि पांच सौ रुपये नहीं भी आएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ले भाई ले जा, मतलब पांच सौ रुपये देते समझ लिए कि पांच सौ रुपये मिट्टी हो गए, डूब गए मेरे पांच सौ रुपये, बोलते हैं ना ऐसे लोग। लेकिन मोस्टली कंडीशन में ऐसा नहीं होता। मोस्टली कंडीशन में जब आप किसी को उधार देते हो, किसी को कुछ पैसे लेंड करते हो, है ना, तो आप क्या सोचते हो कि यार ये पैसे मेरे चुका पाएगा क्या, ये मेरे पैसे चुका पाएगा? और वो कैसे पता लगेगा? वो पता लगेगा आपको कि ये इंसान करता क्या है, इसकी इनकम कितनी है। तो जब ये इंडिया डेट ले रहा था ना, जब इंडिया अपना एक्सपेंडिचर कंजम्पशन के लिए कर रहा था, तो बाहर की ऑर्गेनाइजेशंस, बाहर की कंट्रीज ये देख रही थी कि ठीक है इंडिया पैसे उधार तो ले रहा है लेकिन इंडिया चुका नहीं पाएगा।
तो धीरे धीरे ये बात लीडर्स को समझनी, you know, माइंड में आना स्टार्ट हो चुका था कि भाई एक टाइम के बाद ना ये उधार मिलना, ये डेट मिलना, ये हेल्प मिलनी, ये फाइनेंशियल हेल्प मिलनी खत्म हो जाएगी, बंद हो जाएगी, तो हमें कुछ बढ़िया सा सोचना पड़ेगा। तो ये दो कंडीशन और है कि क्या प्रॉब्लम थी, दो और। नेक्स्ट समझते हैं इन्फ्लेशन। अब मैंने क्या बोला आपको कि इन सबसे इन सबसे पेट नहीं भरता इंडिया की प्रॉब्लम्स का, सोने पे सुहागा क्या है? इन्फ्लेशन, यानी कि rise in general price level. किसी भी इकोनॉमी के लिए, let's talk about Indian economy. Indian economy के एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं कि इंडियन इकोनॉमी के अंदर 4% टू 6% का अगर इन्फ्लेशन है, अगर इंडियन इकोनॉमी में 4 टू 6% का इन्फ्लेशन है, then it is good for Indian economy. क्योंकि इन्फ्लेशन होने से किसी भी इकोनॉमी के अंदर मनी सप्लाई इंक्रीज होती है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ती है और at the end economic development देखने को मिलती है with the with the efficient regulation, with the efficient policy and programs. लेकिन एक लिमिट के अंदर 4 टू 6% के बीच में, 6% से ऊपर चली जाएगी तो प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी, प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। 4% से कम हो जाएगी तो प्रॉब्लम आने के चांसेस हैं, ठीक है। लेकिन 1991 में जब इतनी कंडीशन खराब है, जब 1991 में कंडीशन इतनी खराब है जहां पे इन्फ्लेशन अराउंड 14% है, अराउंड 14% है, अराउंड 14% है, जो इंडिया में राइट नाउ कितनी होती है करंटली, अगर मैं 2021 2022 की बात करूं तो ये अराउंड होगी मेरे ख्याल से 5 से 6% के बीच में। ये सही है, इस पे दिक्कत नहीं है कोई इतनी, इस पे दिक्कत नहीं है, लेकिन ये दिक्कत है कि 14% से एवरी ईयर आपके प्रोडक्ट के प्राइसेस राइज कर रहे हैं। और किस टाइम पर राइज कर रहे हैं? जहां पे आपके देश में इनकम गिर रही है, एम्प्लॉयमेंट गिर रही है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, गरीबी बढ़ रही है, उस टाइम पे आपके देश के प्रोडक्ट के प्राइसेस 14% से बढ़ रहे हैं। Leave about cars, homes, leave about bigger things, talk about the basic basic amenities like सब्जियां जो हम घर पे खाना खाते हैं, आटा, दाल, चावल, जो हमारा स्टेपल फूड है, अगर उसके प्राइस इस परसेंट से इंक्रीज करेंगे तो डेफिनेटली इकोनॉमिक कंडीशन सही नहीं हो सकती। इन सबको समझने के बाद, इन सबको समझने के बाद एक बात समझ आती है कि किसी भी, किसी भी क्राइसिस।
का ओरिजिन, किसी भी क्राइसिस का ओरिजिन कैसे होता है। अब ऐसा तो नहीं है कोई इकोनॉमी स्टार्ट होगी या मैं कोई बिजनेस स्टार्ट करूँगा तो स्टार्टिंग से ही क्राइसिस है, स्टार्टिंग से ही पहले दिन से धंधा डूब गया, ऐसा तो नहीं होता ना। देखो कहते हैं अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करते हो ना तो छह महीने वेट करना चाहिए, छह महीने पेशेंस रखने चाहिए, छह महीने की इन्वेस्टमेंट अपने बैंक में रख के चलो, तब कोई बिजनेस स्टार्ट करो। ऐसे नहीं कि आँखें बंद करो बिजनेस स्टार्ट कर दिया तो बिजनेस डूब जाएगा। तो छह महीने के बाद बिजनेस को एनालाइज किया जाता है कि यार क्राइसिस है, बिजनेस डूब रहा है कि या बिजनेस में प्रॉफिट है, है ना। तो क्यों होता है क्राइसिस, क्यों डूबता है बिजनेस? क्या कोई बिजनेस, अगर मानो बिजनेस स्टार्ट करता हूं तो क्या मेरी नीयत होगी कि मेरा बिजनेस डूब जाए? मैं तो कभी नहीं चाहूँगा। मैं क्या चाहूँगा कि मेरा business every day every night increase करे, इंप्रूव करे, मैं और लोगों को एम्प्लॉयमेंट दूँ और पैसे कमाऊं, बहुत कुछ करूँ और नई फैक्ट्री खोलूं, नए ऑफिस खोलूं। लेकिन क्राइसिस क्यों हुआ? क्राइसिस का सिर्फ एक ही रीजन है, that is inefficient management due to due to poor management. Crisis क्यों होता है? इनएफिशिएंट मैनेजमेंट से, पुअर मैनेजमेंट से। पुअर मैनेजमेंट का एक बहुत ही बढ़िया एग्जांपल देखो बताता हूँ मैं, क्या एग्जांपल है, क्या पुअर मैनेजमेंट थी। पुअर मैनेजमेंट ये थी कि एक्सपेंडिचर, कि expenditure was greater than the income, expenditure income से ज्यादा है, तो आपको अपनी बेसिक एमिनिटीज को फुलफिल करने के लिए, अपनी बेसिक कंजम्पशन को फुलफिल करने के लिए, या अपने ऑफिस के अंदर आपको लोगों को सैलरी देने के लिए भी बाहर से उधार लेना पड़ेगा। मानो अगर आप जितना कमा रहे हो उतना खर्च कर रहे हो, आप एक टाइम तक फिर भी सस्टेन कर जाओगे, लेकिन आपकी इनकम आपके एक्सपेंडिचर से कम है, यानी कि आपका खर्चा आपकी कमाई से ज्यादा है, तो आपको कंजम्पशन को, अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए बाहर से उधार लेना पड़ेगा। और ये अगर सिचुएशन ऐसी आ चुकी है किसी इकोनॉमी के अंदर, किसी बिजनेस के अंदर, तो ये एक बेसिक अंदेशा, बेसिक आइडिया होता है कि आपका बिजनेस डूबने वाला है। And it's a time, it's a time to take some strong, some big decisions, जो इंडिया ने लिए भी थे। इंडिया ने डिसीजन लिए ना, LIBERALISATION, PRIVATISATION, GLOBALISATION, ये क्या है? ये सब डिसीजन है। हमने बात करी है अभी तक कि भाई इकोनॉमिक क्राइसिस क्या होते हैं, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्या होता है, इकोनॉमिक रिफॉर्म के रीजन क्या क्या है, उनको हमने डिटेल में समझ भी लिया है कि क्या क्या है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि इन सब क्राइसिस से, इन सब क्राइसिस से इंडिया ने लड़ने के लिए क्या किया, इन सब क्राइसिस से इंडिया ने लड़ने के लिए क्या किया। अब जब बहुत सारे लोग एक टेबल पे चाय कॉफी बिस्किट लेके बैठ गए तो उन्होंने बोला कि सर मनमोहन सिंह जी, नरसिम्हा राव जी, क्या किया जाए ये तो बता दो। सारी बातें कर ली आपने, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, हजार प्रॉब्लम गिनवा दी आपने, सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन तो आप लोग ढूंढोगे ना, आप देश के बड़े लीडर हो। जब भी, जब भी किसी देश में, दुनिया में, फैक्ट्री में, ऑफिस में, कहीं भी कोई डिसीजन बड़े लेने की बात आती है, कोई बड़ा काम करने की बात आती है जिससे लोगों को डर लगता है, जिससे लोगों को डर लगता है, वो उसी टाइम पे असली लीडर निकल कर आते हैं, उसी टाइम पे असली लीडर निकल के आते हैं। जैसे हमारे देश में पीवी नरसिम्हा राव जी और मनमोहन सिंह जी निकल कर आए। मनमोहन सिंह जी हमारे देश के आज तक के बेस्ट फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं, जिन्होंने दो बार प्राइम मिनिस्टर की गद्दी भी संभाली है, लेकिन फाइनेंस मिनिस्टर वो एकदम बेस्ट रहे हैं। उनसे बढ़िया फाइनेंस मिनिस्ट्री की नॉलेज हमारे देश में आज तक देखने को नहीं मिली किसी और फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। आगे जाने को, आगे जाके देखने को मिले, आई विश ऐसा जरूर हो, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो पाया। तो इंडिया ने फाइनेंशियल हेल्प मांगी कि अब, अब ये डिसाइड किया गया कि यार इस प्रॉब्लम का एक ही सॉल्यूशन है कि जो बड़ी-बड़ी बाहर हमारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे कि आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, उनसे फाइनेंशियल हेल्प मांगो या फिर लोन ले लो। तो India approach the International Bank for Reconstruction and Development, that is IBRD, which is known as World Bank. तो वर्ल्ड बैंक का एक और नाम है आईबीआरडी। आप वर्ल्ड बैंक भी याद रख लोगे ना तो भी बहुत है, लेकिन क्वेश्चन होता है ये भी आ जाए what is the full form of IBRD। अब आपने आगे जाके सीयूईटी भी देना है, है ना। उसके बाद popularly known as World Bank and the International Monetary Fund and received seven billion dollars as loan to manage the crisis. अब क्राइसिस को मैनेज करने का एक ही तरीका था। अब फॉरेन एक्सचेंज नहीं है, डेट बहुत ज्यादा है, देश में एम्प्लॉयमेंट नहीं है, इकोनॉमी गिरती जा रही है, कितनी सारी प्रॉब्लम गिन चुके हैं, मैनेजमेंट नहीं है। एट द एंड डिसाइड ये किया गया कि यार लोन लेते हैं, लोन लेंगे, लोन। अब याद है मैंने आपको बात बताई थी कि अगर आप मुझसे पांच सौ रुपए उधार मांगोगे तो मैं क्या सोचूंगा, आप मुझसे पांच सौ रुपए ले तो रहे हो, क्या मेरे पांच सौ रुपए लौट के वापस आएंगे? तो डेफिनेटली जब सेवन बिलियन डॉलर्स का लोन इंडिया को दिया जा रहा है, जब सेवन बिलियन डॉलर्स का लोन इंडिया को दिया जा रहा है, तो जरूर ये सोचा गया होगा कि यार क्या किया जाए, क्या ये हमारा पैसा वापस दे पाएंगे? तो वर्ल्ड बैंक ने और आईएमएफ ने जरूर सोचा होगा ना कि क्या ये हमारा पैसा वापस दे पाएंगे, क्या ये हमारा पैसा वापस दे पाएंगे, क्या लगता है आपको? तो उन्होंने बोला कि यार इन पे ना कुछ कंडीशन लगाते हैं, इन पे ना कुछ कंडीशन लगाते हैं। तो आईएमएफ ने और वर्ल्ड बैंक ने कुछ कंडीशन लगाई। उन्होंने बोला कि हम आपको पैसा दे देंगे, आईएमएफ ने वर्ल्ड बैंक ने बोला हम आपको पैसा दे देंगे, पैसे की दिक्कत नहीं, पैसा हमारा बहुत है, पैसा हमारे पास बहुत है, लेकिन आपको हमारी कुछ शर्तें माननी पड़ेंगी। इंडिया ने बोला शर्तें आप बोलो, अभी तो हम कुछ ही मान जाएंगे, आप सिर्फ बोलो मुझे पैसा दे दो हमको, आप जो बोलोगे मान जाएंगे हम। उन्होंने बोला ठीक है भाई, आपको प्राइवेट सेक्टर को, आपको प्राइवेट सेक्टर को इंप्रूव करना पड़ेगा। इंप्रूवमेंट कैसे होगी? उसको प्रमोट करके। आपको प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करना पड़ेगा। You have to remove the restrictions, you have to remove the restrictions on the private sector and you have to promote private sector. समझेंगे इस बात का मतलब क्या है। इंडिया ने बोला ठीक है, आगे बोलो और क्या चाहते हो भाई। नेक्स्ट उन्होंने बोला reduce the role of government. पहला उन्होंने क्या बोला कि प्राइवेट सेक्टर के रोल को इंक्रीज कर दो, प्राइवेट सेक्टर के रोल को इंक्रीज कर दो और गवर्नमेंट सेक्टर के रोल को कम कर दो। प्राइवेट सेक्टर के रोल को इंप्रूव कर दो, गवर्नमेंट सेक्टर के रोल को कम कर दो। Third point, remove trade restrictions. Remove trade restrictions. क्या क्या बोला आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक ने कि प्राइवेट सेक्टर को इंप्रूव करो, प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करो और जो रिस्ट्रिक्शन है प्राइवेट सेक्टर पे उसे कम कर दो। नेक्स्ट क्या बोला? गवर्नमेंट के रोल को कम करो। फिर क्या बोला? ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस कम करो। इन तीनों, इन तीनों रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इंडिया के अंदर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करे गए। इन तीनों के तीनों रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इंडिया के अंदर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स या नई इकोनॉमिक पॉलिसी 1991 में स्टार्ट करी गई। The new economic policy of 1991, it was started in July 1991। It was started in July 1991। इस पॉलिसी के अंदर दो मेजर लिए गए। फर्स्ट इज, जब जुलाई 1991 के अंदर जब ये पॉलिसी बनाई जा रही थी तो दो दो पॉइंट माइंड में आए कि यार कुछ तो हमें शॉर्ट टर्म में करना पड़ेगा और कुछ हमें लॉन्ग टर्म में करना पड़ेगा। कुछ हमें शॉर्ट टर्म में करना पड़ेगा और कुछ हमें लॉन्ग टर्म में करना पड़ेगा। कुछ हमें करना पड़ेगा शॉर्ट टर्म में और कुछ हमें करना पड़ेगा लॉन्ग टर्म में। यानी कि लॉन्ग टर्म में कौन से होंगे हमारे? स्ट्रक्चरल रिफॉर्म, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स। और शॉर्ट टर्म में क्या होगा? स्टेबलाइजेशन, स्टेबलाइजेशन रिफॉर्म्स। देखो, किसी भी इकोनॉमिक क्राइसिस से उभरने के लिए आपको दो तरह के, आपको हमेशा दो तरह के गोल बनाने पड़ते हैं। जैसे मानो अगर आप किसी बड़े एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, मानो आप अगर किसी सीए की प्रिपरेशन कर रहे हो, आप ट्वेल्थ के बाद सीए की प्रिपरेशन करना स्टार्ट करते हो, तो एक तो आपके गोल बनेंगे वीकली गोल्स, एक आपका गोल बनेगा बड़ा गोल, एक कि भाई सीए बनना कैसे है, एक बनेगा कि सीए फाउंडेशन कैसे क्लियर करना है, एक बनेगा कि आर्टिकलशिप कहां पे करनी है, एक बनेगा सीए क्लियर कैसे करना है। तो कुछ बनते हैं शॉर्ट गोल्स, कुछ बनते हैं long term goals. Economic crisis को इंप्रूव करने के लिए, इकोनॉमिक क्राइसिस को इंप्रूव नहीं कर रहे यार, इकोनॉमिक क्राइसिस को देश से हटाने के लिए, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स देश में लाने के लिए एक नई इकोनॉमिक पॉलिसी इंट्रोड्यूस की गई, उसे बोलते हैं the new economic policy of 1991। It was started in July 1991, है ना। उसमें दो बातें करी गई, शॉर्ट टर्म की और लॉन्ग टर्म की। शॉर्ट टर्म के अंदर बोला कि पहले इकोनॉमी के अंदर स्टेबलाइजेशन लेकर आओ। स्टेबलाइजेशन मतलब क्या है, क्या स्टेबलाइज करना है? बैलेंस ऑफ पेमेंट और इन्फ्लेशन। क्या स्टेबलाइज करो? पहले बेसिक स्टेबलाइजेशन लेकर आओ। क्या लेकर आओ? पहले आप बैलेंस ऑफ पेमेंट की प्रॉब्लम को सोल्व करो, इन्फ्लेशन को ठीक करो, है ना। और लॉन्ग टर्म में क्या करोगे कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स, क्या करोगे लॉन्ग टर्म के अंदर? इकोनॉमी को इंप्रूव करो, इंप्रूवमेंट इन ओवरऑल इकोनॉमी। और second, open up the economy, open up the economy. कि भाई शॉर्ट टर्म में तो बैलेंस ऑफ पेमेंट और इन्फ्लेशन को ठीक कर लो, काम चल जाएगा। लॉन्ग टर्म में ओवरऑल इकोनॉमी को इंप्रूव करो, इकोनॉमी को ओपन अप करो, ठीक है ना। ओवरऑल इकोनॉमी को इंप्रूव करो, ओवरऑल इकोनॉमी को ओपन अप करो, ठीक है ना। ये दो पॉइंट है, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, ठीक है सर। ये बात क्लियर है इसके अंदर। ये दो मेन बातें करी गई इकोनॉमिक पॉलिसी ऑफ 1991 की। नेक्स्ट, इकोनॉमिक पॉलिसीज के अंदर तीन डिसीजन बड़े ले गए। अब क्या बोला था हमें आईएमएफ ने, हमें वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ ने क्या बोला था, दोबारा देखें एक बार। प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करो। प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट किससे करा हमने? PRIVATISATION से। फिर उन्होंने क्या बोला, next point, reduce the role of government. हमने कहा ठीक है भाई, पैसा चाहिए ना, सब करेंगे। हमने कैसे कि हमने किया वो LIBERALISATION से। लास्ट हमने क्या किया, हम लास्ट किया सबसे बड़ा बात, सबसे बड़ा काम globalisation, जिनको हम बोलते हैं एलपीजी रिफॉर्म्स। उनकी सारी बातें मानने के बाद हमने इकोनॉमिक पॉलिसीज के अंदर तीन इकोनॉमिक चेंजेस लेके आए, मेन सबसे बड़े। पहला क्या है? LIBERALISATION. सेकंड क्या है? PRIVATISATION. थर्ड क्या है? globalisation. LIBERALISATION का मतलब क्या है? LIBERALISATION का मतलब क्या है? इसके अंदर क्या करा हमने, क्या किया भाई हमने? LIBERALISATION के अंदर हमने जो रिस्ट्रिक्शंस थी, जो रिस्ट्रिक्शंस थी उनको रिमूव किया प्राइवेट सेक्टर की एंट्री के लिए, कि प्राइवेट सेक्टर की एंट्री में जो प्रॉब्लम्स आ रही थी, हमने बात करी ना पहले कि भाई हमने लास्ट फोर्टी इयर्स में एनालाइज किया कि मोस्टली सेक्टर्स, चाहे वो बड़ा सेक्टर हो छोटा सेक्टर हो, मोस्टली सेक्टर पब्लिक के अंदर था, यानी कि गवर्नमेंट ओन्ड था।
प्राइवेट सेक्टर की एंट्री बहुत डिफिकल्ट थी, लाइसेंस लगता था, लॉबिंग लगती थी, बहुत प्रॉब्लम्स थी, अलाउड नहीं था, लाइसेंस मिलता नहीं था, सारी की सारी जो मेजर सेक्टर से गवर्नमेंट के अंडर थे, गवर्नमेंट के अलावा उस पर कोई काम ही नहीं कर सकता। तो LIBERALISATION के अंदर हमने उस रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिया। गवर्नमेंट ने बोला उन रिस्ट्रिक्शंस को हटाओ और प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करो, प्राइवेट सेक्टर को बोलो कि आओ, जिन सेक्टर में हम पहले काम नहीं कर पाए उन सेक्टर को आके इंप्रूव करो। यही तो करना था। देखो वर्ल्ड बैंक ने भी यही बोला और इंडिया ने भी यही डिसाइड किया कि यही सॉल्यूशन है, इस सॉल्यूशन से ही हम अपने देश की इकोनॉमी को इंप्रूव कर सकते हैं, और इंडिया ने यह डिसीजन लिया। सेकंड क्या लिया? PRIVATISATION, यानी कि first increase the role of private sector, increase the role of private sector, and second transfer the government owned sector to private companies. अब प्राइवेट सेक्टर के रोल को इंक्रीज कर दिया। कैसे इंक्रीज किया गया? जो सेक्टर पहले गवर्नमेंट ओन्ड कर दिया, पूरा कंट्रोल गवर्नमेंट पर था, जिस सेक्टर पे पूरा कंट्रोल गवर्नमेंट का था उन सेक्टर को प्राइवेट कंपनीज को दे दिया गया कि लो आप प्राइवेट कंपनीज भी यहाँ पे काम करने के लिए अलाउड है, प्राइवेट कंपनीज आओ और इन सेक्टर्स में आके नई इंडस्ट्रीज लगाओ, नई ऑफिसेज खोलो, नए फैक्ट्रीज खोलो, स्टार्टअप्स करो, ये सब अलाउ किया गया, जिससे कि इन्वेस्टमेंट बढ़े, एम्प्लॉयमेंट बढ़े और at the end economic development. Last point globalisation में क्या है भाई? globalisation का मतलब है integration of world economy with Indian economy.
Integration of world economy with Indian economy, कि इंडियन इकोनॉमी को वर्ल्ड इकोनॉमी से मिला देना है। globalisation का मतलब ही है, देखो globalisation का अगर आप डिवाइड करोगे ना तो आपको ग्लोब दिखेगा। ग्लोब, ग्लोब का मतलब क्या है कि इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा का पूरा संसार, पूरा की पूरी दुनिया आपस में कनेक्टेड होनी चाहिए। ट्रेड बैरियर्स को हटा दो, टैरिफ को हटा दो, जो आपके मन में डर है उस डर को हटा दो और अलाउड करो इंपोर्ट एक्सपोर्ट फ्रीली, कि फ्री में भाई एक्सपोर्ट इंपोर्ट होगा, फ्री में मतलब फ्री का मतलब ये नहीं कि पैसा नहीं देना पड़ेगा, फ्री का मतलब ये है कि बैरियर्स को, प्रॉब्लम्स को, रूल्स को, रेगुलेशन को थोड़ा सा वीक कर, थोड़ा सा नॉर्मल कर दो, कि बहुत दिक्कत नहीं कि इतनी हजार स्टेप पार करने पड़ रहे हैं एक इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करने के लिए किसी प्राइवेट पर्सन को। अभी तो इंडिया के अंदर आप इजीली इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो, पैसा आपको ज्यादा चाहिए बस, है ना। लेकिन उस टाइम पे पैसा ज्यादा होने के साथ साथ बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस भी थी, जिसको ठीक करने के लिए ये तीनों ने, इन तीनों पॉइंट्स ने आपस में मिलकर काम। अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये तीनों पॉइंट आपस में कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं। LIBERALISATION के we are talking about the removal of restriction on the private sector, हम प्राइवेट सेक्टर से रिस्ट्रिक्शन को रिमूव करने की बात कर रहे हैं। PRIVATISATION we are talking about to import, to improve the और to increase the role of private sector, दोनों मिलते हुए हैं। थर्ड हम बात करें, जब आप प्राइवेट सेक्टर के रोल को इंप्रूव कर दोगे, प्राइवेट सेक्टर को बढ़ा दोगे, तो वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के अंदर भारी मात्रा में ज्यादा हिस्सा ले सकेंगे, दैट इज globalisation. तीनों बात समझ आ गई है? मुझे लगता है कि तीनों में ऐसा कुछ नहीं है जो आपको समझ ना आया हो, ऐसा मुझे लगता नहीं है कि ऐसी कोई बात समझ ना आया हो। हम इन तीनों के बारे में अभी अलग अलग भी डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको बेसिक समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो आगे बढ़े। चलो आपने अगर लेना है तो इसका स्क्रीनशॉट देखो, जो भी मैं पढ़ा रहा हूं ना उसका स्क्रीनशॉट आप लेते जाओ या फिर नोट्स बना लो, दोनों में से एक काम तो आपको करना पड़ेगा, दोनों काम तो एक साथ नहीं हो सकते हैं। मैं इतना पानी पी लेता हूं। नेक्स्ट अब हम इन सब तीनों पॉलिसीज को, LIBERALISATION, PRIVATISATION एंड globalisation, तीनों को डिटेल में पढ़ने का ट्राई करेंगे, ठीक है। First start with LIBERALISATION. The basic aim of LIBERALISATION was to put an end to those restrictions which became hindrance in the development and the growth of the nation. यानी कि हिंड्रेंस का मतलब यहाँ पे क्या है? प्रॉब्लम्स। हिंड्रेंस का मतलब क्या है? प्रॉब्लम्स या फिर कि भाई ऐसी रिस्ट्रिक्शंस जो देश की डेवलपमेंट और ग्रोथ के अंदर प्रॉब्लम बन चुकी थी, बाधा बन चुकी थी, बाधा, बाधा बोलते हैं ना, बाधा बन जाना, है ना। बेसिक एम था LIBERALISATION का ये। सेकंड पढ़ते हैं, LIBERALISATION involves deregulation and reduction of government controls and greater freedom of private investment to make economy more competitive. Basic point है यार कि रिस्ट्रिक्शंस को हटाने के बाद प्राइवेट सेक्टर को, प्राइवेट सेक्टर पे जो रिस्ट्रिक्शंस थी उनको हटाना है। LIBERALISATION किस बारे में बात करता है? उन रिस्ट्रिक्शंस को हटाने के जो प्राइवेट सेक्टर पे लगाई जा रही थी, जो प्राइवेट सेक्टर पे रिस्ट्रिक्शंस थी उन रिस्ट्रिक्शंस को हटाने की बात करता है, ठीक है। This is LIBERALISATION, this is LIBERALISATION. Second पढ़ते हैं, what is the purpose of LIBERALISATION? To increase the foreign investment, competitiveness in industrial production and technological advancement, to bring modernization and change the financial status of the economy. LIBERALISATION के अंदर क्या बोला गया कि प्राइवेट सेक्टर को इंप्रूव करो, कुछ चीजें प्राइवेट सेक्टर के हाथ में, कुछ सेक्टर प्राइवेट सेक्टर के हाथ में छोड़ दो कि जो करना है आप करो, हम सिर्फ उसके लिए पॉलिसीज बनाएँगे, हम सिर्फ उसके लिए पॉलिसीज बनाएँगे। अब इससे क्या होगा? इससे इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, इससे इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट के बढ़ने से टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, टेक्नोलॉजी के बढ़ने से क्वालिटी ऑफ गुड्स बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट से टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, टेक्नोलॉजी के बढ़ने से क्वालिटी ऑफ गुड्स बढ़ेगा, क्वालिटी ऑफ गुड्स के बढ़ने से कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगी, कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ने से क्या बढ़ेगा? जब कॉम्पिटिटिवनेस इंप्रूव करेगी तो क्या होगा सोचो। कॉम्पिटिटिवनेस के बढ़ने से क्वालिटी ऑफ गुड्स बढ़ेगी। क्वालिटी ऑफ गुड्स बढ़ती कैसे है? जब मार्केट में कॉम्पिटिटिवनेस है, जब मार्केट में कॉम्पिटिटिवनेस है, जब कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ने से क्या होगा? क्वालिटी ऑफ गुड्स बढ़ती है। आप इसको वाइस वर्सा ले लो, वाइस वर्सा कर सकते हो आप। जब कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगा, क्वालिटी ऑफ गुड्स बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, तो क्या होगा? इकोनॉमिक, इकोनॉमिक डेवलपमेंट देश में आएगी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट देश में आएगी। अब भाई जब ये सब कुछ बढ़ेगा तो इन सब के बढ़ने से क्या होगा? देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, पॉवर्टी कम होगी। अगर इतनी इन्वेस्टमेंट आएगी, अगर इतनी इन्वेस्टमेंट आएगी, जैसे इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है, टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, क्वालिटी ऑफ गुड्स बढ़ रहा है, कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ रहा है, उसके साथ साथ इकोनॉमिक डेवलपमेंट बढ़ रही है, तो उसका एट द एंड रिजल्ट क्या होगा? उसका रिजल्ट होगा कि देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज करेगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, पॉवर्टी कम हो जाएगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, पॉवर्टी कम होगी। ये सब पॉइंट LIBERALISATION से हो रहे हैं। मतलब इकोनॉमिक पॉलिसीज के बेसिक ऑब्जेक्टिव, अगर आप बहुत डीप जाकर ऑब्जेक्टिव देखोगे ना कि भाई डीप ऑब्जेक्टिव क्या है, तो डीप ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये एक ही है, दैट इज इकोनॉमिक डेवलपमेंट। और वो होती कैसे है? जब लोगों के पास काम करने के लिए नौकरी की अपॉर्चुनिटी है, नौकरी के अवसर हैं, जिससे कि वो पैसा कमाएंगे, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इंप्रूव करेंगे, पॉवर्टी कम होगी, लोगों की इनकम बढ़ेगी, दैट इज इकोनॉमिक डेवलपमेंट। बात समझ आई? ये है कॉम्पिटिटिवनेस या फिर LIBERALISATION का बेसिक पर्पस, ये है LIBERALISATION का बेसिक पर्पस। अब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में LIBERALISATION के अंदर क्या स्टेप्स लिए गए? Economic reforms taken by government under liberalisation, economic reforms taken by government under liberalisation, इसको आप ऐसे याद कर सकते हो, FIT, double F I double T, double F I double T, FIT. पहला क्या होगा? फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स। पहले एफ से क्या है? फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म। सेकंड क्या है? Foreign exchange reforms, foreign exchange reforms. पहला क्या है? फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म। सेकंड क्या है? फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। आई से क्या है? इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स। आई से है इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स। टी से क्या है? टैक्स रिफॉर्म्स, यानी कि tax policy, fiscal policy, tax reforms. और लास्ट टी क्या होगा हमारा? Trade policy.
अब इसको ट्रेड पॉलिसी बोल लो या फिर आप ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी बोल लो, तो आप इसको ऐसे कर सकते हो कि भाई ये आपका एक, इससे आपको याद रह सकता है। अगर आपको ये याद है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो भाई ये लिख देना, इससे आप रट सकते हो। रटने के, रटना भी ठीक है यार, अगर रट के आपको याद हो रहा है, अगर आपको पांचों पॉइंट रट के याद हो जाते हैं कि भाई फिट, कि अगर क्वेश्चन आए कि भाई क्या स्टेप्स लिए गए थे LIBERALISATION के अंदर गवर्नमेंट के द्वारा, कि steps were taken by government under liberalisation, that is FIT, double F I double T. First is financial sector reform, second is foreign exchange reforms, third is industrial reform, next is tax reforms, उसके बाद ट्रेड पॉलिसी रिफॉर्म्स। ठीक है, ये सब पांचों स्टेप लिए गए। इन पांचों स्टेप के बारे में हम अलग-अलग पढ़ने का ट्राई करेंगे और ट्राई करेंगे कि आपके जो सारे पॉइंट है वो सारे क्लियर हो सकें। ठीक है, फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे हम इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म से। क्यों स्टार्ट करेंगे इससे? क्योंकि भाई ये एक्चुअली एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। इसके अंदर पहला पॉइंट हमें पढ़ने को क्या मिलता है? Reduction in industrial licensing. Reduction in industrial licensing. अगर मैं 1991 से बात करता हूं, अगर मैं 1991 से पहले की बात करता हूं, तो मोस्टली जितने भी धंधा करना था, जिसने कोई काम करना था, आपको लाइसेंस लेना पड़ता था। पहले आपको लाइसेंस लेना पड़ता था, लेकिन उसके बाद कुछ चीजों को छोड़ के बाकी सब चीजों से लाइसेंस को हटा दिया, लाइसेंस राज को हटा दिया। लाइसेंस से प्रॉब्लम क्या थी? लाइसेंस के अंदर करप्शन बहुत ज्यादा है। अगर आपको, अगर मानो कि मुझे आज कोई बिजनेस स्टार्ट करना है, मुझे एक, आ, मानो एक पोल्ट्री फार्म स्टार्ट करना है, मैंने एक पोल्ट्री फार्म स्टार्ट करना है, अगर मुझे उस पोल्ट्री फार्म को स्टार्ट करने के लिए हजार जगह से, दस जगह से, बीस जगह से साइन कराने पड़ेंगे, तो ये हम सबको पता है कि करप्शन के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, करप्शन के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर मैं बोलूं कि आपको पोल्ट्री फार्म स्टार्ट करने के लिए किसी की परमिशन की जरूरत ही नहीं है, आपको basic rule law regulations follow करनी है, आपको कहीं साइन करा के नहीं आना, आपको कहीं पे साइन करा के नहीं आना, आपकी जगह लीगल होनी चाहिए, आप जो कमा रहे हो उसका टैक्स भर दो, जीएसटी भर दो, इनकम टैक्स भर दो, जो जो आपका टैक्स के अंदर आते हो टैक्स भरते जाओ। बेसिक एनवायरनमेंट की प्रॉब्लम को आप प्रॉब्लम मत करो, नॉर्मल रखो, साफ सफाई रखो, जो काम करना है करो, तो करप्शन खत्म हो गया अपने आप। लेकिन उस टाइम पे ऐसा नहीं था, तो लाइसेंसिंग के अंदर रिडक्शन करी गई कुछ सेक्टर को छोड़ के, जैसे कि लिकर।
defence equipments, liquor, defence equipment और industrial explosive, industrial explosive etcetera. Liquor के लिए आपको लाइसेंस चाहिए, डिफेंस इक्विपमेंट के लिए आपको लाइसेंस चाहिए, इंडस्ट्रियल एक्सप्लोसिव के लिए आपको लाइसेंस चाहिए। इससे पहले तो ऑलमोस्ट कोई भी काम स्टार्ट करने के लिए आपको लाइसेंस की जरूरत थी, लेकिन अब लाइसेंस को बहुत कम कर दिया कि आपको नॉर्मल बिजनेस स्टार्ट करना है, बिजनेस स्टार्ट करो, आप प्राइवेट सेक्टर में बिजनेस स्टार्ट करो, आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको लाइसेंस की जरूरत नहीं है, लाइसेंस की जरूरत नहीं है आपको। सेकंड पॉइंट क्या देखने को मिला इसके अंदर? Decrease in role of public sector, या फिर आप बोलो decrease in the role of government. क्या किया गया है उसके अंदर? इन्होंने बोला कि जो सेक्टर आपने, जो सेक्टर पहले सिर्फ गवर्नमेंट के लिए आपने रखे हुए थे कि गवर्नमेंट ही काम कर सकती है इन सेक्टर पे, प्राइवेट सेक्टर में हम अलाउ नहीं कर सकते कोई प्राइवेट कंपनी आके हमारे इस सेक्टर के अंदर काम करे, जैसे कि उसमें से एक डिफेंस इक्विपमेंट का भी था, है ना। तो मोस्टली सब सेक्टर को, जो सेक्टर पर रिस्ट्रिक्शंस थी कि सिर्फ गवर्नमेंट कर सकती है, सब सेक्टर से रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिया except two. The one is किस किस से? Except railways and atomic, railways and atomic energy generation, atomic energy, इन दोनों के अलावा, इन दोनों बिजनेस के अलावा या इन दोनों सेक्टर्स के अलावा, क्योंकि अब बहुत बड़े अपने में ही सेक्टर हैं एक ये रेलवे अपने में बहुत बड़ा एक अपने में ही सेक्टर है, मैं तो ये मानता हूं, है ना। तो इन दोनों के अलावा अगर आपको कोई भी बिजनेस करना है तो आप कर सकते हो। अगर आपको कोई भी बिजनेस करना है, गवर्नमेंट सिर्फ इन बिजनेस में प्राइवेट सेक्टर को अलाउ नहीं कर रही थी, बाकी सेक्टर में गवर्नमेंट ने प्राइवेट सेक्टर को अलाउ कर दिया था कि अगर प्राइवेट सेक्टर किसी भी बिजनेस के अंदर आना चाहता है, एंटर करना चाहता है तो वो कर सकता है, except these two, railways and atomic energy. ठीक है, कुछ बुक के अंदर आपको यह देखने को मिलेगा कि दो नहीं है तीन सेक्टर, उन्होंने डिफेंस को भी इसमें रखा हुआ है, लेकिन अगर डिफेंस यहां पर है तो भाई डिफेंस यहां नहीं हो सकता। अगर हम डिफेंस को बोले कि इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग के अंदर सिर्फ मैंने तीन रखे हैं, लिकर, डिफेंस इक्विपमेंट और इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिव, अगर लाइसेंस लेने के बाद मैं डिफेंस इक्विपमेंट का एक फैक्ट्री स्टार्ट कर सकता हूं तो वो पब्लिक सेक्टर वाले के अंदर नहीं आएगा। तो ये थोड़ा सा कुछ बुक के अंदर मुझे ऐसा लगा कि कुछ बुक के अंदर रेलवेज और एटॉमिक एनर्जी दिया हुआ है, कुछ बुक के अंदर railways, atomic energy and defence के भी इक्विपमेंट दिए गए हैं। तो आप थोड़ा सा जो भी आप बुक फॉलो कर रहे हो, जो आपके स्कूल के अंदर बुक लगाई गई है, उसको थोड़ा देख के आंसर लिखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा इसके अंदर, यार कुछ गुड्स ना, कुछ पहले जो गुड्स थे, जैसे पहले कुछ गुड्स वर रिस्ट्रिक्टेड, किसके लिए कि कुछ गुड्स की जो प्रोडक्शन है ना, जो कुछ गुड्स की प्रोडक्शन है, जो कुछ गुड्स की प्रोडक्शन है वो सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज करेंगे। पहले ये बोला गया था कि कुछ ऐसे गुड्स हैं जिन गुड्स की जो भाई प्रोडक्शन है वो सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री करेंगे। तो ये क्या हुआ, ये एक रिस्ट्रिक्शन है, इस रिस्ट्रिक्शन को रिमूव किया गया, इस रिस्ट्रिक्शन को इस इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स के अंदर इस रिस्ट्रिक्शन को रिमूव किया गया। ध्यान से सुनना कि पहले 1991 से रिस्ट्रिक्शन थी कि कुछ गुड्स की प्रोडक्शन सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज ही करेगी, उसको डीरेगुलेट किया गया और उस, उन रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव किया गया, ठीक है। ये बेसिक बात आपकी इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स की। नेक्स्ट बात करेंगे फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स की। फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स के अंदर हम पढ़ेंगे कि आरबीआई के रोल को, आरबीआई के रोल को ट्रांसफॉर्म किया गया, कि RBI role was transform from the regulator to a facilitator, from the regulator to the facilitator of the financial sector. As a result, financial sector was allowed to take decisions on many matter without consulting the RBI. Financial sector के अंदर आरबीआई के रोल को कम कर दिया गया। आरबीआई को बुलाया, बिठाया कि भाई बैठो जरा, आपसे बात करनी है कुछ, और उन्होंने बोला कि आपका जो रोल है ना, हम उससे कम कर रहे हैं। देखो, रहोगे आप सबसे ऊपर, रहोगे आप हर बैंक से ऊपर। आज भी आरबीआई हर बैंक से सबसे ऊपर है। आरबीआई से ऊपर हमारे देश के अंदर कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं है, specially in the money market.
बैंकिंग सिस्टम के अंदर सारे बैंक का बैंक है ना, बैंक के पिताजी आरबीआई, ऐसा बोलो। तो उसको बुलाया गया और बोला गया कि भाई देखो कि आपके रोल को हम ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं। पहले आपका रोल था कि आप सब कुछ खुद ही कर रहे थे, आप रूल रेगुलेशन, कौन सा बैंक क्या करेगा, डिसीजन मेकिंग सब आप खुद ही कर रहे थे। हमने क्या किया है कि आपके रोल को कम कर दिया है, अब आपका काम सिर्फ फैसिलिटेटर है, लेकिन आज भी RBI is a regulator of money bank या money market of India, banking system का रेगुलेटर आरबीआई है। तो उन्होंने यह बोला है कि आप अब सिर्फ इन बैंक्स के लिए मेजर पॉलिसीज बनाओगे, मेजर रूल्स, मेजर रेगुलेशन बनाओगे, मनी मार्केट को मैनेज करोगे, लेकिन उसे कंट्रोल नहीं करोगे। अब जो बैंक है, अब जो बैंक है, जो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर बैंक्स हैं, नॉन बैंकिंग कंपनीज है, वो अपने डिसीजंस खुद ले सकती है, बट आरबीआई के रूल्स एंड रेगुलेशन के अंडर रह के। तो अगर आप पूरे, अगर आप पूरी इकोनॉमिक पॉलिसी को समझोगे 1991 की, तो वो एक ही बात कहती है कि आपका जो मन कर रहा है करो, आपको बिजनेस करना है बिजनेस करो, आरबीआई, आपके बैंक्स ने डिसीजन लेना है डिसीजन लो, आपने कोई फैक्ट्री स्टार्ट करनी है, बिजनेस स्टार्ट करना है करो, लेकिन रूल्स एंड रेगुलेशन के अंडर रह के। अब हम आपको ये नहीं बताएंगे कि आपने क्या करना है, हमको ये बताएंगे कि आपको क्या करने के लिए क्या-क्या फॉलो करना है, ठीक है, सिंपल। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। The reform policies led to the establishment of private sector banks, Indian as well as foreign banks, Indian as well as foreign banks. तो फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म के अंदर ये डिसाइड किया गया कि भाई हम बैंकिंग सिस्टम को प्राइवेट हाथों में लेके जाएंगे। गवर्नमेंट ओन्ड बैंक तो है ही, गवर्नमेंट ओन्ड बैंक तो है ही, लेकिन उनके साथ साथ हम प्राइवेट सेक्टर बैंक को भी प्रमोट करेंगे। तो प्राइवेट सेक्टर बैंक की एस्टेब्लिशमेंट स्टार्ट हुई, इंडियन प्राइवेट बैंक भी आए, फॉरेन प्राइवेट बैंक भी आए, और अब तो इंडिया के अंदर आप देखो भाई H D F C, Kotak, Axis, कितने बड़े बड़े बैंक है। एच डी एफ सी तो बहुत बड़ा बैंक बन गया है। फॉरेन बैंक की बात करूं अगर मैं, तो फॉरेन बैंक बहुत सारे हैं आपके पास, है ना। तो आपको बहुत सारे बैंक्स अब ऐसे देखने को मिलते हैं जो गवर्नमेंट ओन्ड नहीं है, लेकिन वो आरबीआई की पॉलिसीज को फॉलो करते हैं। तो ये बेसिक पॉइंट रखे गए। Foreign investment limit in banks was increased around 51%. I think right now it is 74%, लेकिन उस टाइम पे जो इंक्रीज करी गई थी वो 51% करी गई थी कि भाई फॉरेन इन्वेस्टमेंट, जैसे अब फॉरेन बैंक बन रहे हैं, अब फॉरेन बैंक बन रहे हैं, यानी कि अगर बाहर से कोई कंपनी आके इंडिया के अंदर बैंक स्टार्ट करना चाहती है, यानी कि बैंकिंग के अंदर एफडीआई या फॉरेन इन्वेस्टमेंट, बाहर की इन्वेस्टमेंट कितने परसेंट अलाउड है, 51% अलाउड करी गई, जो कि अभी राइट नाउ 74% है। जो अभी राइट नाउ 74% हो सकता है कि 73 74% दोनों में से कोई एक है, बट मुझे लगता है कि 95% I am sure कि इट इज 74%। ठीक है, next point, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। देखो जो लोग बाहर से आके, जो लोग बाहर की जो कंपनीज है, जो बाहर के लोग हैं, जो इंडियन कंपनीज में आके इन्वेस्ट करते हैं, उनको बोलते हैं हम फॉरेन, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। इनका बहुत बड़ा रोल होता है, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, क्योंकि अगर एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इंडिया में आके कोई बाहर से आके, इंडिया बाहर से कोई इंडिया में आके कोई कंपनी बनाता है, कोई बड़ी बिल्डिंग बनाता है, कोई एक बहुत बड़ा एक इंडस्ट्री खड़ी करता है, तो इंडिया को बहुत फायदा होता है। उससे क्या फायदा होगा? उससे एक फायदा होगा कि इंडिया के अंदर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आएगा, फॉरेन रिजर्व आएगा। बाहर से पैसा तो डॉलर्स में ही आएगा ना यार, बाहर से रुपीस थोड़ी आएंगे, तो फॉरेन रिजर्व आएगा जिससे हमें फायदा मिलेगा हमें बाहर की चीजों को परचेज करने के लिए। सेकंड चीज, अगर कोई नई कंपनी इंडिया के अंदर आएगी, अपनी पूरी फैक्ट्री लगाएगी, बिजनेस सेटअप करेगी, तो उससे फायदा क्या होगा? उससे फायदा ये होगा कि एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी और एट the end जाके इकोनॉमिक डेवलपमेंट बढ़ेगी। ठीक है, सिंपल बात। तो भाई फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट को भी अलाउड किया गया कि आप आके इंडियन फाइनेंशियल मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है, ये सब पॉइंट है फाइनेंशियल सेक्टर के। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा? टैक्स रिफॉर्म्स। देखो टैक्स रिफॉर्म का सिर्फ एक ही मतलब है, मुझे, मुझे समझ आया आज तक, reduction in tax, second simplification of tax process. Tax को, टैक्स रिफॉर्म्स में टैक्स को रिड्यूस किया गया और टैक्स के प्रोसेस को सिंप्लीफाई किया गया। ये एनालाइज किया गया कि यार जितना टैक्स ज्यादा होगा ना, जितना टैक्स ज्यादा होगा तो लोग टैक्स से भागने का ट्राई करेंगे, जितना टैक्स ज्यादा होगा लोग टैक्स से इन्वेड करने का ट्राई करेंगे। लेकिन अगर टैक्स एक नॉर्मल लिमिट में है, अगर टैक्स एक नॉर्मल लिमिट में है तो लोग उस टैक्स से भागेंगे नहीं, आपको टैक्स पे करेंगे। लोग उस टैक्स से भागेंगे नहीं, आपको टैक्स पे करेंगे। तो टैक्स रिफॉर्म के अंदर टैक्स में रिडक्शन करी गई, साथ साथ जो टैक्स का प्रोसेस है उसको भी सिंप्लीफाइड किया गया कि अगर टैक्स फिल करना है ना तो हजार झंझट ना हो, इजीली टैक्स फिल हो जाए। जैसे अभी हो जाता नहीं कि ऑनलाइन टैक्स फिल कर दो, बात खत्म, कहीं जाना नहीं कहीं आना नहीं, कोई खिचखिच चिकचिक नहीं, इजीली हो जाए। अगर काम इजीली है तो लोग करेंगे भी सही। अब इसमें एक बात और पढ़ लो, टैक्स भी दो तरीके के होते हैं, one is direct tax, second is indirect tax. Direct tax क्या होता है भाई? जैसे कि हमारा इनकम टैक्स, जैसे कि हमारा इनकम टैक्स, कॉर्पोरेशन टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होगा हमारा? बहुत बड़े एग्जांपल जीएसटी। समझाता हूं, समझ लो फटाफट कि डायरेक्ट टैक्स क्या होता है। डायरेक्ट टैक्स का मतलब यह है कि आपको टैक्स का, कि मैं डायरेक्टली टैक्स पे कर रहा हूं, जिस टैक्स को पे भी मैं करूंगा और टैक्स का बर्डन मेरे ऊपर है। मानो मेरी इनकम पांच लाख रुपए है महीने की और मेरे को तीस परसेंट टैक्स पे करना है, तो मैं डेढ़ लाख रुपए टैक्स पे करके आ गया, तो मैंने अपनी इनकम में से एक हिस्सा टैक्स का पे कर दिया, that is income tax. Directly, directly इसका बर्डन मेरे ऊपर है और पे भी मैंने करना है, कि बर्डन मेरे ऊपर है, पे भी मैं कर रहा हूं। वो क्या है? वो इनकम टैक्स है जो इंडिविजुअल पे करते हैं, कॉर्पोरेशन टैक्स जो बड़ी बड़ी कंपनीज पे करती हैं। सेकंड, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब यह है कि टैक्स का बर्डन किसी और के ऊपर है और टैक्स पे कोई और कर रहा है। अब मानो मैं मार्केट में जाऊं ये पेन खरीदने, मेरे को भैया बोले कि भैया ये पेन हजार रुपए का है, मैंने कहा भैया दे दो, भैया ने बोला हजार रुपए के ऊपर एटीन परसेंट जीएसटी लगा दिया, एटीन परसेंट जीएसटी लगा दिया, क्या टोटल बनेगा? One thousand one hundred eighty rupees. मैंने कहा भैया वन एटी क्यों लगाए हैं? कह रहे बेटा टैक्स तो पे करना पड़ेगा ना। मैंने कहा टैक्स तो आप पे करोगे। कह रहा बेटा पे मैं करूंगा लेकिन देगा तू, पे मैं करूंगा लेकिन देगा तू। तो यहां पे क्या हुआ, यहां पे बर्डन टैक्स का मेरे ऊपर है, लेकिन गवर्नमेंट को पे कौन कर रहा है? गवर्नमेंट को पे करेगा वो दुकानदार। गवर्नमेंट को पे मैं नहीं कर रहा, गवर्नमेंट को पे करेगा वो दुकानदार, लेकिन टैक्स का बर्डन मेरे ऊपर आएगा। वन एटी रुपीज टैक्स के एटीन परसेंट टैक्स के पे मैं करूंगा दुकानदार को, लेकिन गवर्नमेंट को कौन पे करेगा? वो दुकानदार। उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। कि आप टैक्स तो पे कर रहे हो गवर्नमेंट को, लेकिन डायरेक्टली पे नहीं कर रहे, आप सिर्फ टैक्स दुकानदार को दे रहे हो, प्रोडक्ट पे आप टैक्स पे कर रहे हो और वो टैक्स दुकानदार गवर्नमेंट को पे कर रहा है। ठीक है, ये होता है डायरेक्ट टैक्स और होता है फिर इनडायरेक्ट टैक्स। आगे बढ़े, next foreign exchange reforms. One is devaluation of rupee, second is determination of exchange rate. Devaluation of rupee का मतलब क्या है? डीवैल्यूएशन ऑफ रुपी का मतलब है कि अपनी करेंसी की वैल्यू को कम कर देना। पढ़ते हैं, it refers to the reduction in the value of domestic currency by government to overcome balance of payment crisis. The rupee was devalued against foreign currency. क्यों करते डिवैल्यूएशन? डिवैल्यूएशन करने से क्या होता है कि जो करेंसी की वैल्यू है वो कम हो जाती है। जब करेंसी की वैल्यू कम हो जाएगी ना, तो जो इंसान, जैसे हमारा एक्सपोर्ट इंप्रूव इंक्रीज होगा, हमारा एक्सपोर्ट इंक्रीज होगा, है ना। अब सोचो कि, अब पहली बात ये समझ लो कि यहां समझते हैं कि एक डॉलर सिक्सटी रुपीज का है, एक डॉलर सिक्सटी रुपीज का है, है ना। अगर मैं बोलूं कि मैंने एक डॉलर सेवेंटी रुपीज का है।
तो यहाँ पे अगर मैं इंडियन करेंसी की बात करूँगा तो इंडियन करेंसी की वैल्यू कम हुई है, यहाँ पे इंडियन करेंसी की वैल्यू कम हुई है। अब इससे फायदा क्या है, अगर यूएसए का कोई पर्सन इंडिया से कोई सामान इंपोर्ट करना चाहता है, अगर यूएसए का कोई पर्सन इंडिया से कोई सामान इंपोर्ट करना चाहता है तो वो क्या करेगा, अगर वो पहले वो एक डॉलर पे करता तो उसको साठ रुपए का सामान मिलता, लेकिन अब उसको एक डॉलर में सेवेंटी रुपीज का सामान मिलेगा। तो इससे क्या होगा, इससे होगा ये फायदा कि हमारे देश का एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस इंक्रीज करेगी, हमारे देश का एक्सपोर्ट इंप्रूव होगा। तो डीवैल्यूएशन ऑफ करेंसी से, डीवैल्यूएशन ऑफ करेंसी से देश का एक्सपोर्ट इंप्रूव होता है। जब एक्सपोर्ट इंप्रूव होगा तो क्या होगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट के क्राइसिस फिनिश होने के चांसेस बढ़ जाएँगे। कि बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस के क्राइसिस को इंप्रूव करने का सिर्फ एक ही तरीका था कि एक्सपोर्ट को इंप्रूव कर दो, उसके लिए करेंसी को डीवैल्यूएट किया गया। Next point, determination of exchange rate. The government allowed. अब पहले क्या है ना कि एक्सचेंज रेट गवर्नमेंट खुद डिसाइड कर रही है। मार्केट इकोनॉमी के अंदर क्या होता है, किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस ना उसकी डिमांड और सप्लाई से डिसाइड किया जाता है। मार्केट में किसी प्रोडक्ट का प्राइस डिमांड और सप्लाई से सेलेक्ट किया जाता है। अगर कोई सिचुएशन ऐसी आती है जहाँ पे लगता है कि भाई प्राइस बहुत बढ़ रहा है तो गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है। तो गवर्नमेंट ने सेम बात फॉरेन एक्सचेंज रेट के लिए भी कर दी कि जो फॉरेन एक्सचेंज रेट है हम उसके अंदर कोई भी इंटरफेयर नहीं करेंगे, जितनी डिमांड और सप्लाई है उसके अकॉर्डिंग फॉरेन एक्सचेंज रेट या फॉरेन करेंसी का प्राइस अपने आप डिसाइड होगा कि एक डॉलर सिक्सटी का है या एक डॉलर सेवेंटी का है। तो इससे होगा क्या, अगर डॉलर की डिमांड बढ़ेगी तो डॉलर की वैल्यू बढ़ेगी और रुपी की वैल्यू कम हो जाएगी। अगर रुपी की डिमांड बढ़ेगी तो रुपी की वैल्यू बढ़ेगी, डॉलर की डिमांड, डॉलर की वैल्यू कम हो जाएगी। इंडिया में, इंडिया में ओवरऑल मत सोचो, इंडिया की बात सोचो सिर्फ। तो ये एक्सचेंज रेट सिर्फ डिमांड और सप्लाई से काम करता है कि भाई डिमांड और सप्लाई से एक्सचेंज रेट डिसाइड किया जाएगा। हम फ्लोटिंग ले आएँगे, फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट ले आएँगे जहाँ पे एक्सचेंज रेट को मार्केट खुद डिसाइड करेगी। कौन सी रेट ले आएँगे हम? फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट में एक्सचेंज रेट मार्केट खुद डिटरमाइन करती है on the basis of demand and supply. ठीक है, सिंपल। चलो नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट आपका है ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट रिफॉर्म्स। कि भाई ट्रेड और इन्वेस्टमेंट रिफॉर्म क्या करेगा। पहला क्या बोला गया, removal of quantitative restriction on import and export, यानी कि जो आपने एक कोटा डिसाइड किया हुआ है।
जो आपने कुछ गुड्स पे एक क्वांटिटेटिव नंबर डिसाइड कर लिया है कि भाई इतना ही आप एक साल के अंदर एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हो। एक्सपोर्ट पे इंपोर्ट पे आपने अलग अलग रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए कि इससे ज्यादा एक्सपोर्ट नहीं होगा, उससे ज्यादा इंपोर्ट नहीं होगा। ट्रेड और इन्वेस्टमेंट रिफॉर्म में उसको रिमूव कर दिया गया कि अब कोई कोटा नहीं है, उसको हटा दो, ठीक है, कोटा को रिमूव करा गया। Second, removal of export and import duty, यानी कि टैरिफ रेट्स, टैरिफ रेट बोल लो आप, इनको ड्यूटीज बोल लो, जो आपका मन करे वो बोल लो। अब अगर इंपोर्ट पे एक्सपोर्ट पे बहुत ज्यादा ड्यूटीज टैक्सेस लगा दिए जाएँगे तो कैसे कोई इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करेगा? तो किसी की इच्छा ही नहीं होगी एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने की ना, सीधी बात है ये वाली। तो गवर्नमेंट ने बोला कि यार अगर इस सिचुएशन से निकलना है ना तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पे जो ड्यूटीज लगाई जा रही हैं, जो टैक्स लगाया जा रहा है, जो टैरिफ लगाया जा रहा है, उसको भी रिमूव करना पड़ेगा। तो उसको भी रिमूव करा गया to improve the export and import in the economy, ठीक है। Next point, reduction in import licensing system. देखो लाइसेंस सिस्टम में तो ऑलरेडी रिडक्शन करने की बात हम पहले भी समझ चुके हैं कि भाई रिडक्शन तो लाइसेंसिंग में आपको करना ही पड़ेगा। तो गवर्नमेंट ने बोला कि अगर इस पूरी कंडीशन को और ज्यादा इंप्रूव करना है, जब हमने कोटा को हटा दिया, जब हमने कोटा को रिमूव कर दिया, जब हमने टैरिफ और ड्यूटीज को रिमूव कर दिया, तो भाई लाइसेंस को भी, लाइसेंस को भी रिमूव करना पड़ेगा या फिर उसको रिड्यूस करना पड़ेगा। तो तीनों चीजें ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट को इंप्रूव करने के लिए डिसाइड करी गई कि जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट में, चाहे वो टैरिफ हो, चाहे वो कोटा हो, चाहे वो लाइसेंसिंग सिस्टम हो, उन सबको रिड्यूस किया जाएगा या फिर उनको रिमूव किया जाएगा। किस लिए? किस लिए? ट्रेड और इन्वेस्टमेंट को इंप्रूव करने के लिए कि इजीली कंट्रीज के बीच में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट हो सके, जिससे कि इंडिया में इन्वेस्टमेंट आए, इन्वेस्टमेंट आने से इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। सिंपल सी बात, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट हम आगे हैं अपने, अब नेक्स्ट हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी पे PRIVATISATION पे। अब हम आगे किस पे? PRIVATISATION पे। PRIVATISATION का मतलब क्या है तो हम ऑलरेडी समझ चुके हैं कि भाई प्राइवेट सेक्टर को इंप्रूव करना, गवर्नमेंट सेक्टर के जो सेक्टर है उसको प्राइवेट सेक्टर पे शिफ्ट करना, ओनरशिप को, मैनेजमेंट को प्राइवेट सेक्टर के हाथों में देना। थोड़ा समझते हैं डिटेल में, डिटेल में इसका मतलब क्या होता है कि PRIVATISATION का डिटेल के अंदर मतलब क्या है, समझे? चलो पहला point, it means the transfer of ownership, management and controls of the public sector enterprises to the private sector. कि जो प्राइवेट सेक्टर, सॉरी, जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं जो अच्छे से काम नहीं कर रही हैं, जिनमें से हमें इनकम जनरेट होती नहीं दिख रही, जहाँ सिर्फ लॉसेज ही लॉसेज हैं, घाटा ही घाटा, जहाँ पे सिर्फ घाटा ही घाटा है, तो वहाँ पे क्या किया जाए, उन एंटरप्राइजेस को प्राइवेट सेक्टर के हाथों में सौंप दो।
उनको बोलो कि प्राइवेट सेक्टर भैया हमारे से आप ये बिजनेस लो और इसका, इस पे दया करो और इसको थोड़ा सा बढ़ाओ, लोगों को नौकरियां दो, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करो, कुछ ऐसा काम करो जिससे ये सेक्टर फ्लरिश करें, इंप्रूव करें, बढ़िया हो जाएं। तो इस एक माइंड में ऑब्जेक्टिव को रखते हुए PRIVATISATION का मतलब है कि transfer of ownership, management and control of public sector enterprises to the private sector. Private, privatization involves greater role of private sector in the economic activities of the country. कि प्राइवेट सेक्टर के रोल को इंप्रूव कर दो बहुत ज्यादा, प्राइवेट सेक्टर के रोल को इंप्रूव कर दो, प्रमोट करो कि प्राइवेट सेक्टर ही काम करेंगे किसमें, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में। प्राइवेट सेक्टर वाले ही काम करेंगे इकोनॉमिक एक्टिविटी की मेजर रोल की greater role private sector play करेगा किसमें, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में। अब गवर्नमेंट कंपनीज को कैसे कन्वर्ट किया जाए प्राइवेट कंपनीज में, सिर्फ दो तरीके हैं। There are two ways to convert a government company into a private company. One is कि गवर्नमेंट की जो ओनरशिप है उसको विड्रॉ कर दें, वो गवर्नमेंट की जो ओनरशिप है उसको विड्रॉ कर दें, मैनेजमेंट को और ओनरशिप को विड्रॉ कर दें कि हम इसको छोड़ रहे हैं। अब ये टेंडर निकाला गया है कि टेंडर में आके कोई भी हमारी कंपनी का, हमारी कंपनी को टेक ओवर कर ले, इस पब्लिक कंपनी को टेक ओवर कर ले कि पूरी कंपनी आपकी, पूरी कंपनी आपकी, by withdrawal of the government from ownership and management of the public sector companies. कि एक एक्स कंपनी है, गवर्नमेंट से चलाई नहीं जा रही, गवर्नमेंट ने बोला कि टेंडर निकाला है, एक लाख रुपया दो और पूरी कंपनी आपकी, ओनरशिप मैनेजमेंट सब आपका। एक तो ये तरीका होता है। सेकंड तरीका गवर्नमेंट ने क्या बोला, by outright sale of public sector companies known as disinvestment. कि गवर्नमेंट के पास एक कंपनी के हंड्रेड परसेंट राइट्स हैं, हंड्रेड परसेंट ओनरशिप है, गवर्नमेंट ने डिसाइड किया let's sell twenty five percent, let's sell twenty five percent rights of our this company. तो गवर्नमेंट ने बोला कि हम ट्वेंटी फाइव परसेंट अपने कंपनी के हिस्सेदारी बेच रहे हैं प्राइवेट सेक्टर के हाथों, उसे बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। अब वो पच्चीस परसेंट हो, चालीस परसेंट हो, साठ परसेंट हो, कैसे होगी कैसे नहीं होगी वो गवर्नमेंट खुद डिसाइड करती है, ठीक है, उसके तरीके अपने होते हैं। लेकिन आपने ध्यान रखना है कि जब पब्लिक सेक्टर कंपनी को बेचा जाता है, उसको सेल किया जाता है, उसकी outright sale of public sector company known as disinvestment, कि अपने कंपनी के हिस्सेदारी को बेच के आप उससे इन्वेस्टमेंट ले रहे हो।
जैसे आपने कई बार सुना होगा आजकल कि एक बड़ी कंपनी ने अपने 10% एक दूसरी कंपनी को बेच दिए, तो ये क्या है? अपनी कंपनी के 10% राइट आपने किसी कंपनी को बेच के कुछ पैसा उठाया, उनसे कुछ फंडिंग ली, तो उसे क्या बोलेंगे हम? डिसइन्वेस्टमेंट। गवर्नमेंट के केस में उसको हम बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। जब पब्लिक सेक्टर कंपनी अपना कुछ अपना कुछ हिस्सा, कुछ हो ज्यादा हो उनकी मर्जी अपनी, जब वो प्राइवेट सेक्टर को बेचते हैं तो उसे बोलते हैं हम डिसइन्वेस्टमेंट। ठीक है, ये आपका है प्राइवेटाइजेशन का बेसिक मतलब। इसको पढ़ लो, समझ लो, इससे बाहर प्राइवेटाइजेशन कहीं भी नहीं है। नेक्स्ट पढ़ेंगे प्राइवेटाइजेशन के ऑब्जेक्टिव क्या है। फर्स्ट, फर्स्ट क्या है भाई? Improve the financial condition of the economy, improve the financial condition of the economy. Second, reduce the workload of public sector enterprises. कि पब्लिक सेक्टर सारा काम कैसे कर सकती है? आप सोच के देखो, पॉसिबल ही नहीं है। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज सारा काम नहीं कर सकती, इसलिए उन्होंने वर्कलोड को, प्राइवेटाइजेशन का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज के वर्कलोड को कम कर दिया जाए। थर्ड पॉइंट क्या है आपका? Increase the efficiency of government enterprises या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस। जो, जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस प्रॉफिट नहीं कमा रही हैं, दे वर लॉस मेकिंग मशीन्स, तो उनकी एफिशिएंसी को इंप्रूव किया जाए, उनको प्रॉफिट मेकिंग बनाया जाए, उनके लॉस को कम से कम किया जाए। ये थर्ड एक ऑब्जेक्टिव है। सेकंड, फोर्थ पॉइंट क्या है? Provide better products to consumer. Privatisation होगा तो क्या होगा? प्राइवेटाइजेशन होगा तो क्या होगा भाई? इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी ना।
इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी। इन्वेस्टमेंट के बढ़ने से टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, टेक्नोलॉजी के बढ़ने से क्या होगा, कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगा, कॉम्पिटिटिवनेस के बढ़ने से जो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स है वो इंप्रूव होगा, जो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स है वो इंप्रूव होगा। एट द एंड बेनिफिट किसका होगा, कंज्यूमर का, यानी कि कस्टमर का। एट द एंड बेनिफिट किसका, आपका, मेरा, हम सबका। इस पूरे खेल में, इस पूरे PRIVATISATION के खेल के अंदर फायदा किसका होगा, कंज्यूमर का, क्योंकि consumer is the king, consumer is the king. कहते हैं ना ग्राहक भगवान है, तो ये बात सच है। आप किसी भी बिजनेस ओनर से पूछ लो कि भगवान कौन है, वो कहेगा ग्राहक भगवान है। कि ग्राहक है, कस्टमर है तो सेल है, और सेल है तो पैसा है, पैसा है तो डेवलपमेंट है, है ना। तो किसी भी बड़ी कंपनी के बारे में सोचो, किसी भी बड़ी कंपनी के बारे में सोचो, वो कंपनी अकेला पैसा नहीं कमा रही है, उसके अंदर हजार लोग काम कर रहे हैं, उन हजार लोगों से हजार घर चल रहे हैं, उन हजार लोगों से हजार घर चल रहे हैं। तो कंज्यूमर पूरी इकोनॉमी के अंदर बहुत ज्यादा, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। लास्ट पॉइंट समझ लेते हैं हम। लास्ट पॉइंट है एनकरेज एफडीआई इन इंडिया, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को इंडिया में एनकरेज करना, प्रमोट करना, एफडीआई को इंडिया के अंदर बढ़ाना। अगर PRIVATISATION कर रहे हो तो बाहर की जो कंपनीज हैं उनको भी इनवाइट किया जाएगा कि भाई हमारे देश में आओ, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज लगाओ, यहीं पे आके प्रोडक्शन यूनिट लगाओ, यहीं आके प्रोडक्शन करो। जैसे आपने सुना होगा अभी कि भाई ये, अ, वन प्लस के, ओप्पो को, वीवो को, टेस्ला को, आईफोन को, अमेजोन को गवर्नमेंट ने इनवाइट किया था कि आप आओ और इंडिया के अंदर आके आप अपनी फैक्ट्रीज लगाओ। उससे क्या होता है, फैक्ट्री लगाने से फायदा क्या है? फैक्ट्री लगाने से फायदा है कि बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलती है, प्रोडक्ट के प्राइस कम हो जाते हैं, एक्साइज ड्यूटी नहीं लगेगी ना, जो बाहर से हमारी ड्यूटी लगती है, जो हमारी अलग-अलग ड्यूटी है, जो बाहर से हमारी ड्यूटीज लगती हैं, वो ड्यूटीज लगनी कम हो जाएँगी, है ना, वो ड्यूटीज लगनी कम हो जाएँगी, है ना। तो उस पॉइंट पे क्या होगा कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को इंडिया के अंदर प्रमोट किया गया, एनकरेज किया गया। ये सब हमारे हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ PRIVATISATION, कि PRIVATISATION के ऑब्जेक्टिव क्या है। These are the five objective of PRIVATISATION. अगर आपको माइंड में और कोई भी आता है, अगर आपके माइंड में और भी कोई ऑब्जेक्टिव आता है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। आपके, आपके साथ साथ जो बच्चे और वीडियो देखेंगे उनको भी हेल्प मिलेगी। और अगर आपके एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाए तो अगर आप ये पाँच पॉइंट लिख के आओगे तो ये पाँच पॉइंट मोर देन इनफ है, ठीक है। नेक्स्ट क्या भाई, नेक्स्ट देखते हैं अपना।
अब हमने LIBERALISATION, PRIVATISATION खत्म कर दिया है, अब हम आए हैं globalisation. globalisation का मतलब सिर्फ एक ही है कि ये भाई इससे कनेक्टेड है, ये भाई इससे कनेक्टेड है, ये भाई इससे कनेक्टेड है और ये भाई इससे कनेक्टेड है, कि सब एक दूसरे से आपस में कनेक्टेड है। देखो देखा ये लाइन दिख रही है, ये आपस में दूसरे को ये कनेक्ट कर रही है, they are connected to each other. कैसे? ये सब आपस में कनेक्टेड है। globalisation भी इस कनेक्शन की बात करती है, globalisation भी इस कनेक्टिविटी की बात करती है इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। globalisation बोलता है it means integration of the economy of the country with the world economy, that integration of the economy of the country with the world economy, कि इंडिया की इकोनॉमी को वर्ल्ड इकोनॉमी से इंटीग्रेट कर दो, कि इंडिया की इकोनॉमी को वर्ल्ड इकोनॉमी से इंटीग्रेट कर दो, दोनों को मिला दो, कि अगर यूएसए के अंदर कोई इकोनॉमिक डिसीजन लिया जाएगा तो इंडिया की इकोनॉमी पे वो इफेक्ट पड़ेगा, इंडिया की इकोनॉमी में कोई डिसीजन लिया जाएगा तो श्रीलंका की इकोनॉमी पे वो इफेक्ट पड़ेगा, बांग्लादेश की इकोनॉमी पे इफेक्ट पड़ेगा। अगर इंडियन इकोनॉमी में कोई डिसीजन लिया जाएगा तो यूके की इकोनॉमी पे इफेक्ट पड़ेगा। यूनाइटेड किंगडम अपनी पॉलिसी बनाते हुए, फॉरेन पॉलिसी बनाते हुए इंडिया को माइंड में रखेगी कि इंडिया पे क्या इफेक्ट पड़ेगा और इंडिया से हमारे रिलेशन कैसे होंगे। ये क्या मतलब है? ये है globalisation. Globalisation is the integration of world economy, कि इकोनॉमी पॉइंट पे सारे बॉर्डर्स को खत्म कर देना। जैसे देखते हो ना इंडिया पाकिस्तान के बीच में एक बॉर्डर है, these are the political borders, these are the political boundaries, but economic boundaries को खत्म कर दिया किसने? globalisation ने। भगवान करे ऐसा भी टाइम आए जब ये पॉलिटिकल बाउंड्रीज भी ना रहे, पूरा देश पूरी दुनिया एक ही हो, कहीं भी जाओ घूमो फिरो ऐश करो, ठीक है ना। सेकंड बात करते हैं, in globalisation the main focus is foreign trade and foreign investment. Obviously यार, when we are talking about the integration of world economy with the Indian economy, obviously we are talking about the world trade, we are talking about the foreign trade and foreign investment. इसमें डोमेस्टिक की बात तो नहीं करेंगे हम। ऑब्वियसली globalisation से डोमेस्टिक प्लेयर्स को बहुत फायदा मिलेगा, वो अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को अच्छा करके बाहर कंट्री में जाके बेच सकते हैं। हमारे स्पाइसेस कितने बिकते हैं, है ना, जैसे हमारा, जैसे बंगाल की बात करो, बंगाल का जूट बिकता है, बंगाल का जूट बिकता है, बांग्लादेश का भी जूट बिकता है। हमारे काफी चीजें हैं, काफी चीजें, हमारे फ्रूट्स बाहर बहुत जाते हैं, एप्पल्स बाहर, बाहर बहुत जाते हैं। तो ऐसी बहुत चीजें हैं जो हम इंपोर्ट करते हैं और अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बाहर से इंपोर्ट भी करते हैं। तो बराबर का काम चलता है, बैलेंस चलता है। बैलेंस कैसे होता है? globalisation से, कि जब आपस में सारी कंट्रीज कनेक्टेड है इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, उसे बोलते हैं globalisation. Globalisation is an attempt to create a borderless world. जैसे मैंने आपको बोला कि पूरे वर्ल्ड के अंदर से बॉर्डर्स को खत्म कर दो। So globalization is an attempt to create a borderless world wherein the need of one country can be driven from across the globe and turning into a one large economy. कि globalisation के अंदर पूरी दुनिया को एक बड़ी इकोनॉमी की तरह देखते हैं कि ये पूरा गोला, ये एक गोला जो धरती का गोला है, जो कि एक्चुअली गोल नहीं है, जो पूरा गोला है वो गोला एक economy, it is a one large economy. When we talk about Indian economy, Pakistan economy, US economy, UK economy, but in globalization we talk about the world economy. कि पूरी दुनिया एक इकोनॉमिक सिस्टम के अंडर आती है, सारे देश आपस में कनेक्टेड हैं इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। That is globalization, right? And I think it is it was a it was a very good move taken by the Indian government that time कि भाई अगर हमने आज इंडिया की इकोनॉमी को दूसरी कंट्री से इन्वॉल्व नहीं किया, कनेक्ट नहीं किया, तो हम दुनिया से बहुत पीछे रह जाएँगे। सोच के देखो, जो आज हम इंडिया की सड़कों पे गाड़ियाँ देखते हैं, जैसे हुंडई की गाड़ियाँ हैं, किया की गाड़ियाँ हैं, कुछ कुछ स्पोर्ट्स कार भी देखने को मिलती हैं, बाइक्स हैं महँगी महँगी, बड़े बड़े मॉल्स खुल रहे हैं, नए नए टीवीज, फोन्स, ये सब आ रहे हैं। तो ये सब क्या है? ये टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है जो globalisation का पार्ट है, क्योंकि ये बाहर की कंट्रीज हैं, उन्होंने यहाँ पे आके यूनिट लगाई, यहाँ पे आके अपने प्रोडक्ट्स को बेचा। अगर ये सब नहीं होता तो अभी हम ये प्रोडक्ट यूज नहीं कर रहे होते, तो हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट इतनी अच्छी नहीं होती। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं फीचर्स ऑफ globalisation. समझ चुके हैं ऑलरेडी तो हम ये इकोनॉमिक एक्टिविटी ऑफ globalisation की पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है, आपस में कंट्री एक दूसरे से इकोनॉमिक एक्टिविटीज कर रही हैं। globalisation क्या अलाउ करते हैं कि जो इकोनॉमीज हैं बड़ी बड़ी, छोटी मोटी कोई भी है, वो आपस में एक दूसरे से इकोनॉमिक एक्टिविटी की globalisation करती हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी का इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती हैं। ठीक है, unrestricted flow of trade. Globalization का मतलब यही है कि जो ट्रेड है, जैसे एक्सपोर्ट इंपोर्ट है, उसमें जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको रिमूव कर दो, रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव कर दो, अनरिस्ट्रिक्टेड फ्लो ऑफ ट्रेड कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट में कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए। This is the feature of globalization. Next is increased collaboration. Obviously जब सारी कंट्रीज आपस में इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से कनेक्ट हो जाएँगी, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से कनेक्ट हो जाएँगी, तो क्या होगा? कोलैबोरेशन बढ़ेगी, कोलैबोरेशन बढ़ जाएगी। कोलैबोरेशन का मतलब क्या होता है भाई कि जब दो कंपनीज या दो मानो कि कंपनी ए और company B, company A company B एक आपस में मिलके एक एक्स प्रोडक्ट बनाती हैं, एक एक एक्स प्रोडक्ट बनाती है कि दोनों ने बोला कि भाई कोलैबोरेट करके हम एक प्रोडक्ट बनाएंगे, प्रोडक्ट का नाम रखेंगे एक्स, की कंपनी ए और कंपनी बी दोनों ने मिलके एक क्या बनाया, एक्स प्रोडक्ट बनाया, एक्स प्रोडक्ट बनाया। This is collaboration, this is collaboration, ठीक है, कि कंपनी ए कंपनी बी मिलके अगर एक प्रोडक्ट बना रही है, कोलैबोरेट कर रहे हैं कि एक प्रोडक्ट को मिलके हम कोलैबोरेट करेंगे। आपने कई बार देखा होगा कुछ ऐसे फोन भी आते हैं, कुछ ऐसे टीवी भी आते हैं, कुछ ऐसी गाड़ियां भी कभी-कभी आती हैं कि दो कंपनी आपस में कोलैबोरेट करके एक गाड़ी बनाती है, एक स्पेशल एडिशन निकालती है, उसे बोलते हैं कोलैबोरेशन। नेक्स्ट पॉइंट, PRIVATISATION. देखो PRIVATISATION तो इंप्रूव होगा ही होगा। जब हम बात कर रहे हैं अनरिस्ट्रिक्टेड फ्लो ऑफ ट्रेड की, इकोनॉमिक एक्टिविटी globalisation की, तो गवर्नमेंट तो आपस में जब पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को इतना कम कर दिया तो वो आपस में कैसे करेगी? तो बेसिक सी बात है, प्राइवेट कंपनीज उभर कर आएंगी, प्राइवेट कंपनीज का रोल इंप्रूव होगा, प्राइवेट कंपनीज ज्यादा से ज्यादा काम करेंगी globalisation के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। देखो इन सबको अगर आप बात को समझो, इन सब अगर बात को आप समझ सकते हो कि इकोनॉमिक एक्टिविटी ग्लोबलाइज्ड हो रही है, अनरिस्ट्रिक्टेड फ्लो ऑफ ट्रेड हो रहा है, कोलैबोरेशन इंक्रीज हो रही है, PRIVATISATION इंप्रूव हो रही है, तो इन सबसे अगर आपको देखने को मिलेगा तो क्या होगा, कंट्री के अंदर, India के अंदर, अगर मैं India को लेके बात करूं तो India के अंदर क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा, लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ेगी। उससे क्या होगा, उससे एट द एंड जाके हमें क्या देखने को मिलेगा, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट, या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट। बात समझ आई? गुड। तो ये कुछ फीचर है globalisation के। नेक्स्ट बात करेंगे हम positive and negative trait of globalisation. Positive and negative trait of globalisation. अब मुझसे किसी ने पूछा है बार कि सर globalisation के नेगेटिव पॉइंट भी हो सकते हैं, तो मैंने कहा हर किसी का इस दुनिया में एक पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट दोनों होते हैं। ऐसी कोई दुनिया में चीज नहीं है जो सिर्फ अच्छी हो और बुरी किसी भी तरीके से ना हो। अब बात करो आप शुगर की, जो हम घर पे चीनी यूज करते हैं, चीनी का देखो काम कितना है कि चाय में डालोगे तो चीनी चाय को स्वाद बना देगी, खीर में डालोगे तो खीर को स्वाद बना देगी, बिना चीनी की खीर का खा के देखो खा ही नहीं पाओगे। लेकिन, लेकिन अगर चीनी चाय में एक चम्मच की जगह तीन चम्मच डाल दो तो चाय पी ही नहीं जाएगी। तो हर चीज का पॉजिटिव नेगेटिव सेंस दोनों होता है। सेम इसी तरीके से globalisation के भी कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं और कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं, कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स और कुछ नेगेटिव पॉइंट्स। फर्स्ट क्या होगा आपका, Greater access to global market. First, greater access to global market, की ग्लोबल मार्केट पे आपको ग्रेटर एक्सेस मिलता है कि मानो मैंने आज कंपनी स्टार्ट करी, अब मेरे पास globalisation की वजह से मैं सिर्फ इंडिया में नहीं, इंडिया के बाहर भी सामान बेच सकता हूं। क्या मतलब greater access of global market का मतलब है कि ग्लोबल मार्केट में भी जाके मैं बाहर कंट्री में जाके Sri Lanka, Bangladesh, China, US, UK, France, Russia, वहां जाके मैं अपना सामान भी बेच सकता हूं। Second, advanced technology. Third, economic growth. Fourth, better पहला पॉइंट क्या था? Greater access to global market. Second point है एडवांस्ड टेक्नोलॉजी। देखो एडवांस्ड टेक्नोलॉजी की बात कैसे होगी, देखो समझो, बात समझो एक बार कि भाई अगर मानो इंडिया रशिया से कुछ इंपोर्ट करती है, इंडिया ने रशिया से कुछ मिसाइल इंपोर्ट करी, तो वो मिसाइल इंडिया के अंदर आई, अब वो टेक्नोलॉजी इंडिया के अंदर आ चुकी है, अब हम उस टेक्नोलॉजी को यूज करके खुद भी मिसाइल बना सकते हैं। हो सकता है कि कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाई गई हो कि आप इस, जैसे रशिया ने बोला कि हम आपको मिसाइल तो दे रहे हैं, लेकिन आप इस टेक्नोलॉजी को यूज करके पांच साल तक खुद मिसाइल नहीं बना सकते। पांच साल तक आप ये मिसाइल हमसे खरीदोगे, हम आपको अपनी टेक्नोलॉजी फ्री में नहीं देंगे। तो इंडिया ने बोला ठीक है, लेकिन पांच साल के बाद हम इस टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हैं। तो टेक्नोलॉजी क्या हुआ, एडवांसमेंट हुआ। धीरे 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 क्या होगा कि हमारी जो रिसर्च की मदद से, हमारे साइंटिस्ट की मदद से हम टेक्नोलॉजी के अंदर काफी एडवांस हो जाएंगे। थर्ड पॉइंट इकोनॉमिक ग्रोथ, ये तो बेसिक सी बात है कि जब इंपोर्ट बढ़ेगा, एक्सपोर्ट बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बढ़ेगी, तो इकोनॉमिक ग्रोथ तो होगी ही होगी। एक पॉइंट और लिख लो, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ठीक है ना। इकोनॉमिक ग्रोथ तो होनी ही होनी है जब सब कुछ बढ़ेगा तो। Next point, better foreign relations. अब एक बात समझ, जब से मोदी जी ने, जब से मोदी जी ने देश की प्राइम मिनिस्टर की गद्दी संभाली है, वो बार बार बाहर घूमते रहते हैं। तो बहुत लोग बोलते हैं कि यार हमारा प्राइम मिनिस्टर तो देश में होता ही नहीं है, पूरे टाइम सिर्फ बाहर घूमता रहता है। वो बाहर घूमते किस लिए हैं? जिससे भारत देश के फॉरेन रिलेशंस अच्छे हो सके।
तो फॉरेन रिलेशंस और इकोनॉमिक रिलेशंस साथ साथ काम करते हैं। अगर आपके किसी कंट्री के साथ अच्छे इकोनॉमिक रिलेशंस हैं, वहां पे आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट है, ट्रेड का आना जाना है, आप वहां सामान बेच रहे हो, वहां से सामान खरीद रहे हो, तो definitely automatically after a certain period of time आपके उस कंट्री से फॉरेन रिलेशंस भी बेटर हो जाएंगे, आपके उस कंट्री से फॉरेन रिलेशंस भी बेटर हो जाएंगे। जैसे इंडिया चाइना का मुद्दा है, इंडिया चाइना के बीच में इंपोर्ट एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा होता है, इसीलिए बोलते हैं कि इंडिया चाइना में वॉर होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि दोनों को पता है कि अगर युद्ध हुआ तो जो घाटा होगा युद्ध में वो अलग बात है, लेकिन जो घाटा ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा वो भी बहुत ज्यादा होगा। तो इसीलिए हम ये जानते हैं कि जिस कंट्री से इंडिया का इकोनॉमिक रिलेशन स्ट्रोंग होगा उस कंट्री से हमारे फॉरेन रिलेशन स्ट्रोंग होने के बहुत चांसेस हैं। और वाइस वर्सा भी है कि जिस कंट्री से हमारे फॉरेन रिलेशन स्ट्रोंग होंगे उस कंट्री से हमारे इकोनॉमिक रिलेशन स्ट्रोंग होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। इन सब की वजह से हमारा मेन पॉइंट निकल के आएगा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, दुनिया इंडिया के अंदर एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज करेगी। ये सारे हो गए पॉजिटिव पॉइंट। अब बात करेंगे नेगेटिव पॉइंट्स की कि भाई नेगेटिव पॉइंट क्या हो सकते हैं। क्या लगता है आपको नेगेटिव पॉइंट क्या हो सकते हैं? सबसे पहला point, threat to domestic companies. Second, first point क्या हुआ? Threat to domestic companies. Second is environmental concerns. Third is unequal distribution of unequal distribution of income. पहला पॉइंट क्या है? Threat to domestic companies. Second is environmental concern. Third is unequal distribution of income. पहले पॉइंट में क्या समझेंगे हम? अब देखो, बड़ी बड़ी कंपनीज अगर इंडिया में आके अपनी अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ साथ प्रोडक्ट को बनाती है, प्रोडक्ट को आके बेचती हैं, तो डोमेस्टिक जो छोटी छोटी कंपनी है, छोटे डोमेस्टिक छोटे छोटे प्लेयर्स हैं, उनके प्रोडक्ट उनके मुकाबले कंपटीशन में टिक नहीं पाएंगे, क्योंकि उनके प्रोडक्ट की technology as compare to big companies product कम होगी। तो डोमेस्टिक कंपनी के जो प्रोडक्ट होंगे ना वो बिक नहीं पाएंगे, उनके लिए एक ये थ्रेट है, उनके लिए एक ये थ्रेट है। सेकंड, एनवायरमेंटल कंसर्न्स। कई बार यह देखा गया है कि जो बाहर की कंपनीज इंडिया में आके, जो बाहर की कंपनीज इंडिया में आके सेटअप करती हैं या फिर कोई और कंपनी दूसरी कंट्री में जाके सेटअप करती है, उसके लिए कुछ लैंड को क्लियर किया जाता है। अब वो लैंड फॉरेस्ट लैंड भी हो सकता है, एग्रीकल्चर लैंड भी हो सकता है, उस पर लॉबिंग भी होती है, उस पर करप्शन भी होता है। तो ये एक एनवायरमेंटल कंसर्न भी कई बार देखने को मिला है हमें। एनवायरमेंटल कंसर्न में कई बार देखने को मिला है कि globalisation को इंप्रूव करने के लिए हम एनवायरमेंट को छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं। तो ये भी एक नेगेटिव एस्पेक्ट कई बार देखने को मिला है हमें, किसका? globalisation का। लेकिन मुझे लगता है कि it is not a negative aspect of globalization, but it is a negative aspect of human greed. अगर आपको कंपनी सेट करना चाहते हो तो भाई ऐसी जगह पे करो जहां पे उस लैंड को आप कंपनी के लिए फैक्ट्री लगाने के यूज कर सकते हो, कोई फॉरेस्ट लैंड ना हो, एग्रीकल्चर लैंड ना हो। लेकिन यहाँ पे ह्यूमन ग्रीड सामने आ जाती है, यहाँ पे ह्यूमन ग्रीड सामने आती है कि करप्शन की बात कर लो, आप ज्यादा पैसा कमाने की बात कर लो, आप फॉरेस्ट को हटा के फैक्ट्री लगाने की बात कर लो। तो ये globalisation से कनेक्टेड तो है, लेकिन यहाँ पे ह्यूमन ग्रीड की बात भी होनी चाहिए। नेक्स्ट बात, unequal distribution of income. India के अंदर बहुत टाइम से एक पर्सपेक्टिव चल रहा है कि अमीर अमीर होता जा रहा है, गरीब गरीब होता जा रहा है। तो ऐसा कई बार कहा गया है कि globalisation के अंदर बड़ी-बड़ी कंपनीज ने अच्छे से हिस्सा लिया, बड़ी-बड़ी कंपनीज ने काफी ज्यादा खुद को इंप्रूव किया है, बड़ी-बड़ी कंपनीज की इनकम बहुत ज्यादा बढ़ी है, लेकिन जो इनकम है उसका डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल नहीं हो पाया, उसका डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल है कि जिस इंसान के पास स्किल है वो तो globalisation या बड़ी कंपनी में जाकर नौकरी कर ली उसने, लेकिन जिस इंसान के पास स्किल नहीं है उसको नौकरी मिलनी बंद हो गई। इसका एग्जांपल आपको मैं और समझाता हूं। जैसे बोला जा रहा है कि भाई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या रोबोट्स, अगर रोबोट्स मशीन्स की जगह ले लेंगे तो जिन जो मशीन जिन मशीन्स को लोग चलाते हैं उनकी नौकरी चली जाएगी। जो रोबोट्स अगर मशीन की जगह ले लेंगे तो जिन मशीन्स को लोग चलाते हैं उनकी जो जगह है, नौकरी है, वो चली जाएगी। This is the negative aspect of globalization. Next हम बात करेंगे threat to socio cultural values. Socio cultural मतलब जो हमारा कल्चर है, जो हमारा सोशल कल्चर है, जैसे अगर आप मैं पहले बात करूं आपसे आजादी के आसपास या 1970-80 के आसपास, तो आपको तब का कल्चर और अब का कल्चर है बहुत डिफरेंस देखने को मिलेगा। मैं देखो कोई मैं किसी चीज के अगेंस्ट नहीं हूं यार, जिसने जो करना है वो करो, लेकिन अगर कई बार ऐसा पर्सपेक्टिव बोला जाता है कि भाई globalisation की वजह से हमारे कपड़े पहनने के तरीके में, हमारी वेशभूषा में, बात करने के तरीके में, हमारे स्टाइल में, हमारे रहने में, चलने में बहुत चेंज आ गया है। पहले हमारे देश में फैमिलीज इकट्ठे रहती थी, कि बड़ा भाई, छोटा भाई, उसका छोटा भाई, चाचा, चाचा का लड़का, ये सब साथ रह रहे हैं, है ना। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब लोग धीरे धीरे सिंगल फैमिली जाना चाहते हैं कि सब लोग जहां वो जॉब करते हैं वहीं पे वो जाके घर ले लेते हैं। तो घर में अगर तीन भाई हैं, तीनों भाई की शादी हो जाती है तो वो अलग अलग रहते हैं। तो लोग कहते हैं कि ये जो कल्चर है ये बाहर से इंडिया में आया है। लव मैरिज का कल्चर बोलते हैं कि बाहर से इंडिया में आया है, कि भाई ऐसा बोला जाता है कि लड़कियां पहले जीन्स नहीं पहनती थी, अब लड़कियां जीन्स पहनती है, ये कल्चर बाहर से आया। तो जिसका जो मन है उसको पहनने दो यार, जिसकी जो इच्छा हो पहने। And change is the constant, बिना चेंज के डेवलपमेंट तो हो ही नहीं सकती। और जिसने जो पहनना है वो पहने, उसकी मर्जी। अगर मैं, अगर कोई लड़का शर्ट पहन सकता है तो लड़की पहन सकती है, लड़के का लड़का भी साड़ी पहन ले, जो मर्जी करो भाई। तो ये बातें थोड़ी सी अजीब हैं, और जैसे आप धीरे धीरे बड़े हो रहे हो तो आपको भी इन चीजों को नॉर्मल लेना चाहिए, ठीक है। चलो, तो globalisation की वजह से ये सब एस्पेक्ट तो होते हैं, साथ साथ जिस कंट्री में globalisation बढ़ रहा है, जैसे इंडिया की बात करो तो इंडिया के कल्चर में कई चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो आप बाहर की मूवी से ले लो, बाहर की सीरीज से ले लो, जो बाहर के लोग हैं उनसे इन्फ्लुएंस होकर ले लो, लेकिन चेंजेस तो हमें कई देखने को मिल रहे हैं और वो आगे भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे हम, हमने पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों globalisation की बात कर ली है। Let's talk about the next topic. Next हमारा टॉपिक क्या है? Our next topic is outsourcing. Outsourcing क्या है? <clears throat> आउटसोर्सिंग क्या होता है? तो outsourcing is one of the outcomes of the globalisation. पहले समझ लो कि आउटसोर्सिंग का मतलब क्या है। मैंने एक कंपनी खोली, मैंने एक कंपनी खोली, उस कंपनी के लिए जो लोग मुझे फोन करेंगे कि सर मुझे आपका प्रोडक्ट चाहिए, या मानो अमेज़न कंपनी है, बड़ा समझते हैं, मैं छोड़ो मेरी छोड़ो, अब बड़ी समझते हैं, अमेज़न कंपनी खुली, अमेज़न कंपनी ने कस्टमर केयर, अमेज़न कंपनी का कस्टमर केयर है, उन्होंने बोला कि जो कस्टमर केयर है वो कस्टमर केयर का काम हम बाहर किसी कंपनी को दे देंगे कि भाई अगर हमें जो कोई फोन करेगा वो डायरेक्टली अमेज़न पे नहीं आएगा, वो किसी और कंपनी के पास जाएगा और उस कंपनी के जो क्वेरीज होंगी वो अमेज़न के पास आएंगी। तो अमेज़न डायरेक्टली कंज्यूमर से बात नहीं कर रहा, अमेज़न ने कंज्यूमर और अमेज़न के बीच में एक और कंपनी हायर कर ली कि हमारा ये वाला काम जो हमारा कस्टमर से बात करने का काम है वो आप करोगे, बाकी सारा काम हम करेंगे। मतलब अपने किसी काम को दूसरी कंपनी को दे देना, अपने किसी काम को दूसरी कंपनी को सौंप देना, दैट इज आउटसोर्सिंग, ठीक है, दैट इज आउटसोर्सिंग। जैसे कि आपने सुना होगा BPO, business processing unit, KPO, knowledge processing unit, call centres, ये सब क्या है? ये सब आउटसोर्सिंग के एग्जाम्पल्स हैं।
है ना। चलो समझते हैं आगे क्या होता है आउटसोर्सिंग। तो outsourcing is one of the important outcome of globalisation process. In outsourcing a company hires a regular service from external sources, mostly from other countries, which was previously provided internally or from within the country, like legal advice, like computer service, like advertisement, like security, like banking service, etc. Like banking service, etc. मानो मैंने एक, मैंने एक कंपनी खोली और मैं अपनी कंपनी से लोगों को लीगल एडवाइस प्रोवाइड करता हूं। मैं अपनी कंपनी से लोगों को लीगल एडवाइस प्रोवाइड करता हूं। मैंने कुछ कस्टमर, कुछ क्लाइंट इंडिया के अंदर बनाए और मुझे एक बार यूएसए से फोन आया कि हम एबीसी कंपनी से बोल रहे हैं और हम चाहते हैं कि हमारा जितना भी लीगल काम है वो आप देखो। मैंने कहा ठीक है सर, देख लेंगे। तो उन्होंने अपना सारा लीगल काम उठा के हमें दे दिया। मतलब उन्होंने लीगल काम की आउटसोर्सिंग मेरी कंपनी से करी। इसे बोलते हैं आउटसोर्सिंग, कि जो काम पहले वो खुद कर रहे थे, अपनी कंट्रीज में किसी बंदे से करवा रहे थे, उस काम को करने के लिए उन्होंने अब एक बाहर की कंट्री की कंपनी को, यानी कि मेरी कंपनी को हायर कर लिया। इसे बोलते हैं आउटसोर्सिंग। ठीक है, ये सिंपल, बहुत सिंपल बात है, this is outsourcing. Many developing countries such as India, Bangladesh etcetera are the most favorable destination of outsourcing for most of the MNCs because of low <clears throat> because of low wage rates and skilled manpower. अब आपने देखा होगा कि इंडिया के अंदर कितने सारे बीपीओज हैं। गुड़गांव चले जाओ, नोएडा चले जाओ, और बड़ी-बड़ी जो हमारे, अ, चंडीगढ़ चले जाओ, या और जो अलग-अलग हमारी सिटीज हैं, वहां पे बहुत सारे आपको बीपीओज, कॉल सेंटर्स दे-, देखने को मिले। यहाँ पे बहुत सारे हजारों लोग कॉल सेंटर में काम करते हैं। लेकिन इंडिया को ही या बांग्लादेश को या बाकी डेवलपिंग कंट्रीज को ये बड़ी-बड़ी कंपनीज, बड़ी-बड़ी डेवलप कंट्रीज की कंपनीज क्यों चूज करती है? क्योंकि इंडिया के अंदर जो मैन पावर है, जो सैलरी उनको कम देनी पड़ती है, वेज रेट कम है, सैलरी कम है, और कम सैलरी के रेट पे उनको स्किल्ड मैन पावर मिल जाती है जो उनको बीपीओ के अंदर और केपीओ के अंदर काम करती है। इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्रीज में बीपीओ की या सर्विस सेक्टर की इतनी ज्यादा इंप्रूवमेंट क्यों हुई? क्योंकि, क्योंकि यहां पे जो सैलरी बड़ी कंपनीज को देनी पड़ती है वो as compare to developed companies बहुत कम है, और वही स्किल्ड मैन पावर जो आपको एक डेवलप्ड कंट्रीज में पचास हजार रुपए पर मंथ पे मिलेगी, इंडिया में आपको वो इंडिया बांग्लादेश में बीस हजार पर मंथ में मिलेगी। इंडिया में उसकी सैलरी होगी बीस हजार रुपए, बाहर होगी पचास हजार रुपए। तो बाहर की कंट्रीज जब देखती है कि हमने हजार लोगों को हायर करना है, तो वो बाहर की कंट्रीज में आके आउटसोर्सिंग करती हैं, अपनी कंट्रीज से लोगों को हायर उस काम के लिए नहीं करती। दिस इज आउटसोर्सिंग। ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या है।
वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को हमें समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा 1945 में, जाना पड़ेगा हमें 1948, सॉरी हमें जाना पड़ेगा 1948 में। सबसे पहले समझ लो कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन करती क्या है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन वर्ल्ड ट्रेड को इंप्रूव करती है, वर्ल्ड ट्रेड से रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव करती है। ठीक है कि वर्ल्ड ट्रेड को इंप्रूव करती है, वर्ल्ड ट्रेड से रिस्ट्रिक्शन को रिमूव करती है। ठीक है, जो भी रिस्ट्रिक्शन ट्रेड में, जो भी रिस्ट्रिक्शन इंपोर्ट एक्सपोर्ट में किसी दो कंट्रीज के बीच में देखने को मिलते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन उन दोनों को आपस में बिठा के कुछ रूल्स रेगुलेशन बना के उनके बीच की प्रॉब्लम को सॉल्व करती है। यानी कि वर्ल्ड ट्रेड के लिए, वर्ल्ड ट्रेड के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है। साथ साथ, साथ ही साथ थोड़ा उनको हाईलाइट कर दें चीजों को, ठीक है भाई, कि वर्ल्ड ट्रेड को इंप्रूव करती है, वर्ल्ड ट्रेड पे जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो ट्रेड पे रिस्ट्रिक्शन उन्हें रिमूव करती है, वर्ल्ड ट्रेड के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है। साथ साथ अगर वर्ल्ड ट्रेड की वजह से कोई एनवायरमेंट प्रॉब्लम है तो एनवायरमेंट सेफ्टी को भी वो इंश्योर करती है, एनवायरमेंट सेफ्टी को भी इंश्योर करती है। This is the basic function of world trade organisation. ठीक है कि सारे फंक्शन ट्रेड के आसपास ही हैं, सिंपल सी बात है। लेकिन अगर हमें डब्ल्यूटीओ के बारे में पढ़ना है तो हमें जाना पड़ेगा 1948 में, जब हमारा देश को आजाद हुए सिर्फ एक साल हुआ था, तब डब्ल्यूटीओ नहीं थी। तब उसका, उससे पहले एक ऑर्गेनाइजेशन, उसका नाम था जी ए डबल टी, गैट, इसका नाम है general agreement on trade and tariff, general agreement on trade and tariff, general agreement on trade and tariff, that is GATT. GATT was established in 1948. GATT was established in 1948. उन्होंने भी सेम यही काम किया कि वर्ल्ड ट्रेड को इंप्रूव करने का ट्राई किया, वर्ल्ड ट्रेड रिस्ट्रिक्शन को हटाने का ट्राई किया, वर्ल्ड ट्रेड में जो रूल्स एंड रेगुलेशन बनाई, एनवायरनमेंट को भी ध्यान में रखा। लेकिन ऐसा देखने को मिला कि इतना अच्छा ये काम नहीं कर पाए, तो नाइनटीन, तो 1995 में जन्म होता है डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में टोटल 164 मेंबर्स हैं, इसमें से India is one of the members of WTO, India is one of the members of WTO, ठीक है। And it is said that the WTO is a successor of GATT. WTO is a successor of GATT. तो हमने ये समझ लिया कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या-क्या काम करती है, वर्ल्ड ट्रेड को प्रमोट करना, इंप्रूव करना, रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव करना, रूल्स रेगुलेशन बनाना, एनवायरनमेंट को इंपैक्ट है वर्ल्ड ट्रेड को लेकर तो उसको सोल्व करना। साथ साथ GATT, that is General Agreement on Trade and Tariff, was established in 1948, and after so many years in 1995 WTO was established and it has right now currently has 164 members. ये आपको पढ़ना है WTO के बारे में। अब WTO पढ़ते क्यों हैं? क्योंकि हमने पूरे के पूरे चैप्टर में बात किस चीज की करी, हमने चैप्टर में बात करी है किसकी? ट्रेड की, एफडीआई की, globalisation की, PRIVATISATION की, LIBERALISATION की, कि बाहर की कंट्री आके India के अंदर ट्रेड करेंगी, India की कंपनी जाके बाहर में जाके ट्रेड करेंगे, तो इस ट्रेड को पूरा फैसिलिटेट कौन करेगा? WTO। इसलिए WTO पे कभी-कभी आपके ऊपर एक शॉर्ट नोट निकले को आ जाता है कि write a short note on WTO। तो अगर आपको बेसिक्स पता है तो आप इजीली एक शॉर्ट नोट WTO पे लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये लास्ट हमारा टॉपिक है, that is assessment of LPG policies की पूरी LIBERALISATION, PRIVATISATION, globalisation की बात करने के बाद इसको असेसमेंट करते हैं कि भाई असेसमेंट किया जाए कि इतनी मेहनत के बाद क्या फायदा हुआ देश में। चेंज करते हैं पेन का कलर सबसे पहले। मेरिट्स क्या क्या है? GDP growth rate reached as high as 8% per year. GDP की ग्रोथ देखने को मिली जब बाहर की कंपनीज ने आके India के अंदर कंपनीज लगाई, India के अंदर प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट बढ़ा, प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट किया गया, तो जीडीपी ग्रोथ देखने को मिली, जीडीपी की ग्रोथ देखने को मिली और वो 8% तक हाई गई। It reached as high as 8% per year, 6%, 7%, 7.5%, 5.8% ये सब रही, लेकिन 8% आज तक हाईएस्ट अचीव किया है हमने। ये क्यों हुआ? ये हुआ है एलपीजी पॉलिसीज के बाद, उससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। फिर तब तो उससे पहले तो 2%, 3%, 1.8 ऐसा भी रहा है, लेकिन एलपीजी पॉलिसीज के बाद हमें जीडीपी ग्रोथ रेट अच्छी देखने को मिली। Second, rise in FDI, FDI के अंदर इंक्रीज हुआ, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में इंक्रीज हुआ। क्या हुआ? 1990, 1991 में 100 मिलियन डॉलर्स की एफडीआई थी, वही 2021-2022 में 85 बिलियन डॉलर्स की एफडीआई है। 85 बिलियन डॉलर्स बहुत बड़ा अमाउंट है कि 85 बिलियन डॉलर्स की एफडीआई है, ठीक है। Rise in foreign exchange, Rise in foreign exchange six billion dollar से 1991 में, हमने पहले बात भी करी है वाली, सिक्स बिलियन डॉलर से 1991 में हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज जो सिर्फ दो हफ्ते के लिए भी हमारे पास कम था कि दो हफ्ते भी काम नहीं चल सकता था, लेकिन राइट नाउ आप because of this LPG policies right now in July 2022 हमारे पास 573 बिलियन डॉलर्स की फॉरेन एक्सचेंज है। तो हम इतना, हमारे पास इतना पैसा है कि अगर कोई इकोनॉमिक क्राइसिस कहीं पे हो जाए तो हमें फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ, श्रीलंका इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ, हमें फर्क नहीं पड़ा, हम अपनी पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करके चल रहे हैं। ये सब बेनिफिट्स हैं एलपीजी पॉलिसी के। Next is rise in export. ये तो देखो पता ही हमें कि एक्सपोर्ट हमारा पहले से बहुत ज्यादा बढ़ ही चुका है। This is the positive point of LPG policies. Then it has also the negative points. One is growing unemployment. यार एक चीज ना एलपीजी पॉलिसीज के बाद देखने को मिली कि अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज तो करी गई, लेकिन एक सर्टेन सेक्टर में। सर्विस सेक्टर इंप्रूव हुआ है। सर्विस सेक्टर कौन सा होता है? जैसे हमारा पहला सेक्टर कौन सा है? Primary sector agriculture, secondary sector manufacturing, अपना, अ, फिर टर्शरी सेक्टर है सर्विस सेक्टर। तीन सेक्टर ना मेजर हमारे, फिर क्वार्टरनरी वगैरह उनको छोड़ दो। हमारा टर्शरी सेक्टर कौन सा? Service sector. सर्विस सेक्टर में क्या क्या आता है? जैसा कि banking services, BPO, KPO, legal services, जो हम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, एजुकेशन सर्विसेज, ये भी एक आपके, अ, टर्शरी सर्विसेज के सर्विस सेक्टर के अंडर आता है। तो ग्रोइंग अनएम्प्लॉयमेंट, तो कुछ सेक्टर के अंदर तो एम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ी, लेकिन कुछ सेक्टर में जैसे कि इंडस्ट्री के अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती चली गई, क्योंकि वहां पे क्या हुआ, वहां पे एग्रीकल्चर को निग्लेक्ट किया गया। जब पता लगा कि सर्विस सेक्टर से कंट्री की इकोनॉमी बूम कर रही है तो फिर एग्रीकल्चर सेक्टर को निग्लेक्ट किया गया। जितना काम एग्रीकल्चर सेक्टर पे करना चाहिए था हमें, हमने उतना काम एग्रीकल्चर सेक्टर पे नहीं किया। That is why right now हम एग्रीकल्चर सेक्टर में कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। क्या प्रॉब्लम है वो? कहीं पे पानी नहीं है, कहीं पे इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा चाहिए, कहीं पे हमारे फार्मर्स की इनकम इतनी कम है कि वो लोग सुसाइड कर रहे हैं। महाराष्ट्र के अंदर सुसाइड के बहुत केसेस देखने को मिलते हैं। तो ये एग्रीकल्चर को निग्लेक्ट करने की वजह से हुआ है, लेकिन धीरे-धीरे चीजें इंप्रूव हो रही हैं और हो भी जाएंगी। Next, low level of industrial growth. तो ये समझा गया कि एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद हमारा मेजर जो कंसर्न है, हमारा मेजर जो हमारा एक फोकस हुआ, वो फोकस कहां हुआ? सर्विस सेक्टर पे। हमने सर्विस सेक्टर को इंप्रूव करने के चक्कर में एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल सेक्टर को थोड़ा सा थोड़ा सा अनफोकस्ड कर दिया। जैसे कैमरे का फोकस होता है ना, कैमरे का फोकस सर्विस सेक्टर पे चला गया, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल सेक्टर थोड़ा सा साइड हो गया। लेकिन अब लास्ट कुछ ईयर्स में, लास्ट पांच सात दस सालों में इंडस्ट्रियल सेक्टर पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है। जैसे मेक इन इंडिया आपने सुना होगा कि भाई प्रेजेंट गवर्नमेंट ने मेक इन इंडिया का एक लोगो किया, मोटो दिया कि भाई जो भी अब बनेगा इंडिया के अंदर बनेगा और इंडिया के अंदर बिकेगा, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल ग्रोथ में भी हमें देखा गया focus, low level of industrial growth after the LPG policies, ineffective disinvestment policies. कि डिसइन्वेस्टमेंट तो हुई लेकिन उस पर कुछ लॉजिकल काम नहीं हुआ, डिसइन्वेस्टमेंट से भी कोई फायदा नहीं हुआ, तो पॉलिसीज ने इफेक्टिव या एफिशिएंटली काम नहीं किया। लास्ट पॉइंट, अनबैलेंस्ड ग्रोथ, कि रूरल एरियाज के भी कुछ पर्टिकुलर सिटीज ने तो बहुत ज्यादा ग्रो किया, जैसे दिल्ली एनसीआर ने, मुंबई ने और चंडीगढ़ ने, हैदराबाद ने और कई कई बड़ी सिटीज ने तो बहुत ज्यादा इंप्रूव किया। बेसिकली अर्बन एरियाज ने बहुत इंप्रूव किया, लेकिन रूरल सेक्टर ने या रूरल एरियाज ने एलपीजी रिफॉर्म के बाद इंप्रूव करना कम हो गया, इंप्रूव नहीं कर पाए। लोगों ने यही सोचा कि गांव छोड़ के शहर चलते हैं, वहीं जाके नौकरी करेंगे। तो एक अनबैलेंस्ड ग्रोथ इंडिया में देखने को मिलती है। इसलिए अगर आप कभी कोई बुक पढ़ो तो आपको कई बार ऐसा पढ़ने को मिलेगा कि इंडिया में दो भारत रहते हैं, इंडिया में दो भारत हैं, एक जो अर्बन सिटीज के अंदर आगे बढ़ रहा है और दूसरा जो गांव के अंदर पीछे छूटता जा रहा है। इवन अर्बन सिटीज के अंदर भी आपको दो, दो सिटीज देखने को मिलेंगी। एक जगह जहां पे बहुत साफ सफाई है, बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, लोगों के पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, और एक जगह पे छोटे, एक जगह पे झुग्गियां हैं, कोई सफाई नहीं है, बीमारियों से लोग मर रहे हैं, लोगों के पास खाने के लिए पैसा नहीं है। तो एक अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम भी है, अनबैलेंस्ड ग्रोथ भी है, और I am sure कि आगे आने वाले टाइम में गवर्नमेंट ऐसे कुछ स्टेप्स लेगी जिससे इन सब चीजों को ठीक किया जाएगा। हमारा आज का चैप्टर एलपीजी रिफॉर्म्स का चैप्टर, LIBERALISATION, PRIVATISATION, GLOBALISATION का चैप्टर यहीं पे खत्म होता है। I am sure कि आपको इस चैप्टर से काफी हेल्प मिलेगी, हमारी इस वीडियो से, मेरी थोड़ी सी मेहनत से आपको कुछ हेल्प मिलेगी। तो thank you so much for watching our video. ऐसे ही बढ़िया से पढ़ते रहो, अपने पेरेंट्स को प्राउड कराते रहो। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।